अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? मेरी आवाज़ आ रही है क्लियर आप लोगों को? अल्हम्दुलिल्लाह जी, I am good. अस्सलाम वालेकुम sir, can you just revise past two lectures in only five minutes? I have done, only tell me the topics what we have done. Sana Gul, हमने जो प्रीवियस लेक्चर से पढ़ा था, जो पहला लेक्चर था हमारा, उसमें हमने ओरिएंटेशन थी हमारी, हमने कोर्स आउटलाइन डिस्कस की थी, उसकी भी रिकॉर्डिंग ग्रुप में है। दूसरा जो लेक्चर हमने पढ़ा था उसमें हमने स्टोर की टाइप्स पढ़ी थी, उसकी भी समरी बहुत सारे लोगों ने, I really appreciate the efforts you guys are doing. ख़ासतौर पे दो तीन लोग ऐसे हैं कि जो कि बहुत अच्छी समरी लिख के भेजते हैं। तो दूसरे लेक्चर में हमने पढ़ा था Types of Stores. ठीक है। तीसरे लेक्चर में हमने पढ़ा था कि प्रोडक्ट्स की टाइप्स कौन कौन सी हैं, सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स कौन कौन सी हैं। समरी जाकर पढ़ लें, ग्रुप में पढ़ी हुई है समरी ग्रुप पूरे लेक्चर की। और the fourth lecture was about Shopify dashboard. Shopify dashboard में हमने चीज़ों को पढ़ा था कि डैशबोर्ड Shopify पे अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और डैशबोर्ड में कौन कौन सी चीज़ें हैं, उसमें से हमने सेटिंग्स के सेक्शन में से कुछ चीज़ें कवर की थी कल के लेक्चर में और कुछ चीज़ें आज के लेक्चर में कवर करेंगे। In content marketing our mentor told us Shopify is paid and we should choose WooCommerce. That's what is your opinion? Uh, देखें Mohammad Ahmed, it varies person to person. हर हर इंसान का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, हर पर्सन का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मैं समझता हूँ कि Shopify is much better than WordPress. WordPress में बहुत सारे इश्यूज ये आते हैं कि आपको हर चीज़ मैनुअली अपडेट करनी पड़ती है, बाज़ का तो उसमें कंपेटिबिलिटी के इश्यूज आ जाते हैं, बाज़ कभी क्या इशू कभी क्या इशू आते रहते हैं। Shopify is one of the best platform to manage और क्रिएट E-commerce Stores, और दुनिया इसी पे ही ट्रांसफर हो रही है। तो वू कॉमर्स इज, ऑल्दो के वू कॉमर्स की वन टाइम कॉस्ट है, बट उसका सर्वर मैनेजमेंट बहुत डिफिकल्ट है। एक चीज़। दूसरी चीज़, आप ये बात कर रहे हो कि अगर आप E-commerce Store बनाते हो वू कॉमर्स पे, तो आपको अच्छा E-commerce Store, अच्छी स्पीड और अच्छी क्लाइंट बेस को मैनेज करने के लिए बड़ी होस्टिंग की जरूरत होती है, और बड़ी होस्टिंग की कॉस्ट Shopify की कॉस्ट से ज़्यादा होती है। I have a client, he received message Google has suspended your merchant center account. अब मोहम्मद सकलैन, अब उस गूगल मर्चेंट को सस्पेंड होने के बहुत सारी वजह होती हैं। अब मुझे नहीं पता कि उसकी क्या वजह है, उसने क्या किस वजह से सस्पेंड हुआ उसका। अगर वजह आपको पता है, वजह मुझे बताएं कि क्या उस पर एरर आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है, गूगल ने क्या आइडेंटिफाई किया है कि जिसकी वजह से वजह से वो सस्पेंड हुआ है, तभी मैं इसका आंसर कर सकता हूँ, बगैर इसके वजह जाने आंसर नहीं किया जा सकता। अगर हम वर्डप्रेस एक्सपर्ट हों तो फिर क्या बेहतर है? वर्डप्रेस एक्सपर्ट हों तो फिर Shopify सीखें। अच्छा जी, चलें खैर हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। जितने लोगों ने ज्वाइन करना था वो कर चुके हैं, और जो लोग ज्वाइन करते रहेंगे हम रिपीट नहीं करेंगे। क्या वो कहें हम दस मिनट लेट हमने ज्वाइन किया या पंद्रह मिनट लेट ज्वाइन किया, तो हम उसको रिपीट में नहीं लेके जाएंगे। चलें।
अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं, कल की जो सेटिंग्स हमने पढ़ी थी, जनरल सेटिंग्स पढ़ी थी हमने। जनरल सेटिंग्स में आप अपने स्टोर का नाम, एड्रेस और डिटेल चेंज कर सकते हो। उसके अलावा नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन मैंने आपको बताया था कि ये ईमेल नोटिफिकेशंस होते हैं जो कि सेंड किए जाते हैं बेस्ड ऑन डिफरेंट क्राइटेरियाज, जैसे ऑर्डर आया है, ऑर्डर में चेंजेस की गई हैं, डिस्पैच हो गया, तो वो प्री मेड टेम्पलेट्स हैं, वो आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट्स ये कमिंग सून आ रहा है। पेमेंट्स मैंने आपको बताया था, जब हम पेमेंट्स का सेक्शन पढ़ेंगे तो फिर इसको कवर कर लेंगे कौन कौन से पेमेंट मेथड्स हैं और किस तरह से उस उन पर काम किया जा सकता है। गिफ्ट कार्ड्स बताया था, gift cards basically gift cards होते हैं जो कि आप किसी को भी दे सकते हैं और वो स्टोर पे आके शॉपिंग कर सकते हैं। स्टोर लैंग्वेजेस, मल्टीपल लैंग्वेजेस का आपको बता दिया था मैंने। चेकआउट को हमने बहुत डिटेल में कवर किया था कि आपका चेकआउट किस तरह से वर्क करता है, कौन कौन से ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे, इन सारे ऑप्शंस का क्या क्या मतलब है, अकाउंट्स डिसेबल का या अकाउंट्स आर ऑप्शनल का या अकाउंट्स आर रिक्वायर्ड का क्या मतलब है, वो सारी चीज़ें आपको अंदाज़ा है, पढ़ा चुका हूँ। फाइल्स का मैंने बताया था कि फाइल्स में आप लोगों को सारी की सारी फाइल्स जो कि आप अपने Shopify store पे अपलोड करेंगे वो सारी की सारी आपको नज़र आती रहेंगी। सिमिलरली अगर आप बात करते हैं बिलिंग की, तो बिलिंग में आपको अपना करंट मंथ का बिल नज़र आएगा कि आपने Shopify को पेमेंट कितनी करनी है। अच्छा, शिपिंग एंड डिलीवरी में मैंने आपको जोन्स का बता दिया था कि डिफरेंट जोन्स आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इसका मैंने कहा था आप लोगों को कि इसका डिटेल लेक्चर बाकी है, वो हम पढ़ेंगे डिटेल्ड लेक्चर। Sales चैनल्स, आप आप Shopify के through different sales channels add कर सकते हैं। देखें, अगर मैं अगर अपनी प्रोडक्ट को मैं गूगल पे सेल करना चाहता हूँ, गूगल मर्चेंट पे, तो ये वो है। फेसबुक पे सेल करना चाहता हूँ, फेसबुक है, और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे कि पॉइंट ऑफ सेल है, वो ये रहने दें फिलहाल। ये दो बेसिकली मेन है आपके, गूगल और फेसबुक। हाँ, आप इंस्टाग्राम शॉप भी बना सकते हो, वो भी किस तरह बनाएंगे वो भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट। तो ये सेल चैनल्स हम ऐड करना सीखेंगे कि फेसबुक ये फ्री में कर सकते हैं आप add, Facebook, Google merchant, Instagram, ये सारे आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं विदाउट एनी इश्यूज और विदाउट एनी पेमेंट्स। अच्छा, उसके बाद लीगल का आ जाता है। <clears throat> लीगल बेसिकली लीगल आपका जब भी कोई पेज आप जब भी आपको Shopify store बनाते हैं, जब भी कोई e-commerce स्टोर बनाते हैं, तो कुछ पेजेस ऐसे हैं जो कि आपके वेबसाइट पे होना बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर आपका e-commerce का सेटअप नहीं चल सकता। अब उन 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 पेजेस में पहला पेज रिफंड पॉलिसी है कि आपकी रिफंड पॉलिसी क्या है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पेज होता है। जब भी आप जब भी कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है, नॉर्मली वो रिफंड पॉलिसी जरूर चेक करता है। Privacy policy, terms of service and shipping policy, ये तीन चार पेजेस हैं, चार पेजेस हैं जो कि आपके e-commerce स्टोर पे होना जरूरी है। यहाँ पे Shopify ने आपको प्री मेड टेम्पलेट्स दिए हुए हैं क्या आप बना सकते हैं। देखें, ये लिखा हुआ क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट, जैसे इस पे क्लिक करूंगा आपका कंप्लीट जो रिफंड पॉलिसी है वो आपकी बनी बनाई आ जाएगी। अब इसमें आपने जो चेंजेस करनी है आप चेंजेस कर सकते हैं कि we have thirty day return policy. अगर आपकी फिफ्टीन डेज रिटर्न पॉलिसी है तो फिफ्टीन डेज कर दें इसको, या फोर्टीन डेज कर दें। अगर आपकी टू डेज या थ्री डेज रिटर्न पॉलिसी है तो उसको थ्री डेज कर दें, which means you have fifteen days after receiving your items to request return. ठीक है, एलिजिबल रिटर्न, बाकी सारी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अगर आप इसको कस्टमाइज करना चाहें कस्टमाइज कर दें और यहाँ पर अपना ईमेल आईडी ऐड कर दें जिस ईमेल पे लोग आपसे कांटेक्ट कर सकें फॉर देयर रिटर्न्स। अच्छा, सिमिलरली यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी है। प्राइवेसी पॉलिसी नॉर्मली जो आपका E-commerce Stores होते हैं तकरीबन सेम होती है सबकी। आप क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट का बटन क्लिक करेंगे तो आपकी वही कंप्लीट एक प्राइवेसी पॉलिसी जो कि नॉर्मली E-commerce Stores पे होती है वो बनी बनाई आपके पास यहाँ पर आ जाएगी। आपको उसमें चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। अगर करना चाहें कोई चेंजेस तो आप कर सकते हैं, वरना जरूरत नहीं होती इसकी। सिमिलरली अगर आप बात करते हैं टर्म्स ऑफ सर्विस की, क्लिक करें, आपका टर्म्स ऑफ सर्विस का पेज ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। बट यहाँ पे सिर्फ आपने क्या करना है, वेबसाइट इज ऑपरेटेड बाय अपना स्टोर का नाम चेंज कर देना है, रेफर टू अपने स्टोर का नाम चेंज कर देना है, और जहां जहां पे आपका स्टोर का नाम आना है वहां पे स्टोर का नाम लिख देना है। बाकी आपकी टर्म्स ऑफ सर्विस सेम वैसे ही रहेंगी। नीचे शिपिंग पॉलिसी है, शिपिंग पॉलिसी आप खुद से बना सकते हैं या गूगल कर लें, आपको अंदाजा हो जाएगा शिपिंग पॉलिसी। ठीक है, आप यहाँ पे शिपिंग पॉलिसी लिखेंगे, आपको बहुत सारे यहाँ पे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, एग्जांपल्स मिल जाएंगे और आप उसको यूज कर सकते हैं as a shipping policy. Store name तो ये डमी लिखा हुआ आ रहा है ना, डमी लिखा हुआ आ रहा है। अगर आप अपने नाम, आपने एक्चुअल वही स्टोर नेम बनाना तो फिर आप अपना स्टोर नेम लिखेंगे। कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगी इस पे यार, ये Shopify का अपना है। ठीक, तो आप इस तरह से शिपिंग पॉलिसी और बाकी सारे पेजेस जब ऐड कर लेंगे, सिर्फ आपने सेव करना है इसको, ये पेजेस ऑटोमेटिकली आपके स्टोर पे ऐड हो जाएंगे, आपको बाद में बनाने नहीं पड़ेंगे। तो ये आपका लीगल का सेक्शन है और लीगल का सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कस्टमर, एक बार ऐसा हुआ था कि there is a theme called booster, booster theme है Shopify का। तो मैंने वो थीम बाय किया तो उसकी बहुत बड़ी एक पूरी स्टोरी है, मैं सिर्फ उसको शॉर्ट करके बता रहा हूँ कि when I saw their policy, उसमें लिखा हुआ था फोर्टीन डेज रिटर्न है। बट जब मैंने उनसे कांटेक्ट किया तो वो कहने लगे कि जी आपके केस में हमारा रिटर्न एलिजिबल नहीं है, हम रिटर्न नहीं करेंगे आपको। तो मैंने पूरा एक आर्टिकल लिखा, डिटेल्ड आर्टिकल लिख के इंटरनेट पे डाल दिया और within within few days, within few days क्या, विद इन फ्यू आवर्स उसके सीईओ का मुझे पर्सनल मैसेज आया फेसबुक पे कि we are going to give you return. हाँ, वो उसने मुझे रिटर्न भी दिया और मुझे बूस्टर थीम एक साल के लिए फ्री भी दिया। तो जो प्राइवेसी पॉलिसी और आपका जो रिफंड पॉलिसी है उसको आप उसको यूज करते हुए आप कोई भी काम कर सकते हैं, यानी कि आप अपना लीगल राइट यूज कर सकते हैं। वो आर्टिकल मेरे दूसरे लैपटॉप में है, आई विश कि मैं आपको दिखा सकूं, लेकिन वो दूसरे लैपटॉप में है। चलिए फिर किसी दिन दिखाऊंगा आपको जो आर्टिकल मैंने पूरा लिखा, स्क्रीनशॉट्स के साथ मैंने लिखा। वो नहीं रिफंड कर रहे थे, मैं तंग आ गया था क्योंकि वो थीम बहुत महंगा थीम है, तकरीबन पाकिस्तानी thirty five thousand forty thousand का थीम है वो, एक साल का, एक साल का फोर्टी थाउजेंड पे करना पड़ता है आपको। तो मैंने एक छोटी सी डोमेन बाय की, शिटी बूस्टर theme dot com. मैंने ये डोमेन बाय की, shitty booster theme dot com, इस पर मैंने आर्टिकल लिख दिया है पूरा डिटेल्ड, ठीक है। अब तो ये डोमेन मैंने डाउन की हुई है, ये ये डोमेन मेरे पास ही है। आ, इसके इसके जो सीईओ है उसका उसका मुझे पर्सनल मैसेज आया कि आप हमें आप हमारी आप वेबसाइट डाउन कर दें और आपको मैं दिखा भी देता हूँ कन्वर्सेशन, शायद मेरे पास होगी। तो ये सारे लाइव केसेस आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि जो चीज़ें हैं ना लीगल, उसमें आपको घबराना नहीं चाहिए। मार्क, इसके सीईओ का नाम क्या है, उसने मुझे मैसेज किया था, बूस्टर टीम सीईओ, इस तरह कुछ मार्क है, मार्क, हाँ। आ, उसका हिस्ट्री हिस्ट्री में कहीं होगा, मेरी मैसेंजर की हिस्ट्री। फेसबुक पे उसने मुझे कांटेक्ट किया, उसने मुझे फिर कहा कि पैसे तुम्हारे हम वापस कर देते हैं। वो बहुत कहीं पुरानी हिस्ट्री में होगा। ये रहा, ये रहा, आपको मैं दिखाता हूँ, शेयर, ये देखें, पूरी पूरी डिटेल उसने मुझे भेजी, ये देखें। तो बाज़ औक़ात आप जो आपकी रिफंड पॉलिसी है, जो आपकी प्राइवेसी पॉलिसी है, उसको यूज़ करते हुए कस्टमर आपके साथ कुछ भी कर सकता है। तो कोशिश किया करें कि ये जो पॉलिसी है बड़ी सोच समझ के लिखा करें, otherwise you have to pay the cost. तो मैंने इसी पॉलिसी को यूज़ करते हुए उसको उस, उस आर्टिकल लिखा, उसने मुझे कहा कि मेरी तुम वेबसाइट डाउन कर दो। हाँ, वेबसाइट परचेज करना was something which is unethical, वो एक अनएथिकल चीज़ थी, बट क्या था कि वो हाईलाइट में लाने के लिए एक बेटर चीज़ थी, हाईलाइट में चीज़ को लाया जा सकता था, और जो कि मैं लेके आया हाईलाइट में बिकॉज ऑफ दैट. फिर मैंने क्या किया, डोमेन को डाउन कर दिया, और मैं मैंने ये सोचा था अगर पैसे, पैसे मैं नहीं भी लूंगा तो तब भी मैं ये जो मेरा पूरा रिव्यू है मैं किसी भी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे ऐड कर सकता हूँ। तो उसने जान इसी जान छुड़ानी इसी में समझी कि वो रिटर्न कर दे। ये पता चल जाता उनको, उन्होंने एच एफ पे और इधर उधर वो रिमाइंडर्स अलर्ट्स लगाए होते हैं कि जब जब भी कोई आपके आपके जो ब्रांड है उसको कहीं पे भी मेंशन करेगा, उनके पास नोटिफिकेशन चला जाता है और उस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं वो। तो लीगल आपका बहुत बहुत ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ है, इसको बड़े ध्यान से सोच समझ के लिखा करें। उसके बाद टैक्सेस आ जाते हैं। टैक्सेस किस तरह मैनेज होंगे, जब हम शिपमेंट वाला सेक्शन करेंगे फिर हम इसको करेंगे, टैक्सेस किस तरह से मैनेज होंगे। उसके बाद प्लान, यहाँ से आप अपना प्लान चेंज कर सकते हैं कि अगर आप चाहें तो अपना ट्रायल मेथड ख़त्म करके अपना पेमेंट मेथड ऐड करें। अब आप लोगों में से बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर पेमेंट मेथड कौन सा ऐड करें। Mostly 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 credit card use किए जाते हैं इसके लिए, क्रेडिट कार्ड से ही पेमेंट की जाती है, but U B L Viz card, M C B lite, ये जो prepaid credit cards banks issue करते हैं तो आप वो भी बना बनवा सकते हैं और उसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। कुछ बैंक्स हैं जिनके यहाँ पे डेबिट कार्ड भी समटाइम चल जाते हैं, मे बी शायद एच बी एल का चलता है या इस्लामिक बैंक, इस्लामिक बैंक का चलता है। तो एक दो तीन बैंक हैं जिनके डेबिट कार्ड भी चल जाते हैं यहाँ पे, तो वो आपको हेड एंड ट्रायल है, आप ट्रायल करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन सा चलता है कौन सा नहीं चलता। Mostly credit cards, debit card चलते हैं।
इवन आप अपना यहाँ पे जो आपका मास्टर कार्ड है जो कि आपको पेयोनीर की तरफ से मिलता है, आप वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यूबीएल विज कार्ड बंद कर दिया उन्होंने, शायद बंद कर दिया। मीज़ान बैंक का डेबिट कार्ड चलता है, मेरा ख्याल है चलता है। तो वो हेड एंड ट्रायल है हानिया जिशान, आपको खुद ही ट्राई करना पड़ेगा कि कौन सा डेबिट कार्ड चलता है। उसके बाद आपकी मेटा फील्ड्स हैं। Meta fields basically meta fields basically अभी फिलहाल इसका एक नया फीचर आया है। ये नया फीचर किस लिए आया है कि जब भी आप uh, अपनी प्रोडक्ट्स को गूगल मर्चेंट पे डालते हो तो गूगल ने कुछ uh, कुछ जो है ना फील्ड्स ऐसी हैं जो कि उन्होंने ऐड की हैं। फॉर एग्जांपल उन्होंने उन्होंने कहा है कि आप कलर स्कीम यहाँ पे ऐड करें, उन्होंने कहा है कि आप साइजिंग ऐड करें, जिसकी वजह से लोगों के मर्चेंट अकाउंट डिसेबल हो रहे हैं या गूगल उनको टेम्परेरी डिसेबल कर रहा है। तो वो फील्ड्स आपकी मेटा फील्ड्स में आ जाती हैं। जैसा कि ये देखें, नेम है, मेटा फील्ड की स्पेस है, मेटा फील्ड की की क्या है, ये ये हम पढ़ेंगे बहुत डिटेल में क्योंकि ये लेक्चर ये बहुत ज़रूरी है कि आपको मेटा फील्ड समझ आए। मैं आपको एक थोड़ा सा डेमो दे देता हूँ। गूगल मर्चेंट मेटा फील्ड्स, ये देखें प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन में आप जब जाएंगे, यार गूगल मर्चेंट अकाउंट ये है कि आप अपनी गूगल गूगल पे ना जब ऐड लगाते हो ना, गूगल एड्स चलाते हो, तो गूगल मर्चेंट के थ्रू चलते हैं डायरेक्टली वो, ठीक है। यानी आपको जो भी गूगल पे ऐड नजर आते हैं, मोस्टली प्रोडक्ट्स के एड्स गूगल मर्चेंट के थ्रू चल रहे होते हैं। तो वो जो गूगल मर्चेंट है वहां पे आपको अपनी प्रोडक्ट्स अपलोड करनी पड़ती है मैनुअली। बट Shopify के केस में क्या है कि Shopify automatically data grab, Shopify से ऑटोमेटिकली डेटा ग्रैब कर लेता है गूगल मर्चेंट, और आपकी प्रोडक्ट्स ऑटोमेटिकली गूगल पे शो होना स्टार्ट हो जाती हैं एक क्लिक से। बट अगर उसकी जो मेटा फील्ड्स हैं वो पूरी नहीं है, डिटेल्ड, जैसे जैसे देखिए एट्रीब्यूट उन्होंने ऐड किए हुए हैं, ठीक है, ये एट्रीब्यूट्स टाइटल ऐड किया हुआ है, ये सारी चीज़ें जब तक पूरी नहीं होंगी तब तक गूगल मर्चेंट आपकी चीज़ों को, आपकी प्रोडक्ट्स को ग्रैब नहीं करेगा, यानी गूगल मर्चेंट पे शो नहीं करवाएगा, आप ऐड नहीं चला सकेंगे। तो उसके लिए आपको मेटा फील्ड्स का होना ज़रूरी है, या एसईओ के लिए भी ज़रूरी होती हैं और वैसे प्रोडक्ट्स के लिए भी ज़रूरी होती हैं। इसको हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। ये दो दो चीज़ें जो हैं बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ, एक मार्केट्स और एक मेटा फील्ड। ये Shopify ने अभी ऐड की है रिसेंटली, पहले ये एडेड नहीं थी, आ, इसीलिए सिर्फ इसी वजह से ऐड किए हैं क्योंकि गूगल ने अपनी पॉलिसी चेंज कर दी है। आप सिंपल गूगल मर्चेंट का अगर समझना चाहें तो Google merchant is your Google shop, कि आपके प्रोडक्ट्स गूगल गूगल के रिजल्ट्स में भी शो होती हैं। सिंपल इतना समझ लें फिलहाल के लिए, जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको ज़रा समझ आ जाएगी। अच्छा जी, लोकेशंस। अब आप लोगों ने एक चीज़ शायद नहीं दे, उस दिन मुझसे क्वेश्चन नहीं पूछा, बट अगर मैं आपको Shopify का पेज दिखाऊं।
जो इसका पेज है प्राइसिंग पेज, और यहाँ पर मैं आता हूँ शो डिफरेंट प्लान्स। यहाँ पे आपको एक चीज़ नज़र आ रही थी, इन्वेंट्री लोकेशंस। यहाँ पे फोर आ रहा है, यहाँ पे फाइव और यहाँ पर एट आ रहा है। इसका मतलब ये होता है, वो ये चीज़ है आपकी बेसिकली लोकेशंस। लोकेशन का मतलब ये है कि आप कितनी लोकेशंस पे अपनी इन्वेंट्री मैनेज कर रहे हो। फॉर एग्जांपल आप इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची में, मुल्तान में, तीन चार सिटीज़ में अपनी इन्वेंट्री मैनेज कर रहे हो, तो यहाँ पर आप डिफरेंट इन्वेंट्री स्टोर बना सकते हो। जैसे आप लोगों ने देखा होगा जो एम आई का स्टोर है ना, एम आई स्टोर, वो दो तीन लोकेशंस पे अपनी इन्वेंट्री मैनेज करता है। लाहौर में भी है, इस्लामाबाद में भी है, कराची में भी है, फैसलाबाद में भी है। तो वो जहाँ जहाँ पे भी जो चीज़ अवेलेबल होती है ना, वहाँ से वो शिप हो जाती है। तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट यहाँ पे अपने लोकेशंस ऐड कर सकते हो कि आप कितनी लोकेशंस पे अपनी चीज़ों को मैनेज कर रहे हो, हाँ स्टॉक को स्टॉक को मैनेज कर रहे हो। तो कितनी लोकेशंस पे आप अपनी अपना स्टॉक मैनेज कर रहे हो, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। नॉर्मली जब आपका केस है, जो बिगिनर्स होते हैं उस केस में आपको मल्टीपल लोकेशंस की ज़रूरत नहीं होती। क्लाइंट्स को अब विजिबल नहीं होंगी ये चीज़ें, आप खुद मैनेज कर रहे होते हो। क्लाइंट्स को नहीं पता होगा, क्लाइंट्स को सिर्फ तब पता चलेगा जब उसके पास ऑर्डर पहुंच जाएगा कि ये ऑर्डर कराची से आया है, इस्लामाबाद से आया, लाहौर से आया। पीओडी वर्चुअल होता है, पीओडी में लोकेशंस नहीं आती, पीओडी में लोकेशंस नहीं आती। तो अगर आप ऐड भी करना चाहें तो आप चाइना से ऐड कर सकते हो कि फुलफिलमेंट लोकेशन जो है चाइना है। अच्छा जी, उसके बाद यूजर्स एंड परमिशंस, ये एक अनदर बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है Shopify का। इसमें आप इसमें आप डिफरेंट स्टाफ मेंबर्स को डिफरेंट पावर्स दे सकते हो। फॉर एग्जांपल देखिए, मैं अगर ऐड अ स्टाफ मेंबर करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मेरे पास परमिशंस आ रही है कि मैंने किस किस सेक्शन का परमिशन देना है उसको। अगर आप इसको कंपेयर करें ना इसके साथ, देखें home, home, orders, orders, draft orders, ये ऑर्डर्स में ड्राफ्ट ऑर्डर आते हैं, product, product, customers, customers, analytics, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ यहाँ पे शो हो रही हैं। आप जिस जिस चीज़ की एक्सेस देना चाहोगे उसको एक्सेस दे दोगे, जिसकी नहीं देनी ना, ना दें एक्सेस। फॉर एग्जाम्पल आप एक आपका पर्सन है जो कि वेबसाइट डेवलपमेंट पे काम कर रहा है, उसको ना ही होम होम की एक्सेस की ज़रूरत है, ना ही ऑर्डर्स की एक्सेस की ज़रूरत है। उसको सिर्फ और सिर्फ एक्सेस चाहिए होगी ऐप्स की, ऐप्स की, उसके अलावा उसको चाहिए होगी थीम्स की और पेजेस की, नेविगेशन, डोमेन, सिर्फ इन चीज़ों की एक्सेस चाहिए होगी और किसी चीज़ की एक्सेस की जरूरत नहीं है उसके पास। एक बंदा अगर मार्केटिंग कर रहा है आपके स्टोर पे तो उसको सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग की एक्सेस की जरूरत होगी और किसी चीज़ की एक्सेस की जरूरत नहीं है उसको। सिमिलरली अगर आप का कोई फाइनेंस मैनेजर है जो फाइनेंस मैनेज करता है, जो पेमेंट करता है, उसको सिर्फ बिलिंग्स की जरूरत होगी और किसी चीज़ की जरूरत नहीं होगी, या Shopify पे आउट्स की जरूरत होगी और किसी चीज़ की जरूरत नहीं है। तो ये आपको डिफरेंट पावर्स आप दे सकते हैं यूजर्स को बाय एडिंग देम here. तो स्टाफ मेंबर्स भी ऐड कर सकते हैं आप लोग अपने इसमें।
Shopify में। It is same like giving access to blogs, it is same like giving access to your Facebook pages. जिस तरह फेसबुक पेजेस की एक्सेस दे रहे होते हो, सेम इसी तरह यहाँ पे एक्सेस दे रहे होते हो। क्लियर? हाँ, लिमिटेड एक्सेस दी जा सकती है। वेब वाले को सिर्फ उसे थीम्स की एक्सेस की जरूरत होती है, थीम्स पेजेस की, बता दिया मैंने। अगर हम किसी को स्टोर बनाकर दे रहे हो तो हमारे पास लिमिटेड लिमिटेड एक्सेस होगी। अगर क्लाइंट ने आपको स्टोर बनाने का टास्क दिया तो वो उस पर डिपेंड करता है कि आपको वो कौन क्या पावर देता है, क्या आपको सिर्फ थीम्स की एक्सेस देता है, अच्छा क्या आपको सिर्फ वो डोमेन्स की एक्सेस देता है। तो इट डिपेंड्स कि आप टास्क क्या कर रहे हो। अगर आप पूरा स्टोर क्रिएट कर रहे हो तो मे बी आपको फुल एक्सेस दे दे जिसमें आप हर चीज़ टेस्टिंग कर रहे हो। बट अगर कोई स्टैब्लिश्ड स्टोर है, मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, अगर कोई स्टैब्लिश्ड स्टोर है पहले जिसपे बहुत सारे ऑर्डर्स, बहुत सारे कस्टमर्स हैं, तो मैं आपको कभी कस्टमर की एक्सेस नहीं दूंगा, ठीक है। मैं आपको होम की एक्सेस दे दूंगा, आपको ऑर्डर्स की एक्सेस नहीं दूंगा, आप, आपको गिफ्ट कार्ड, रिपोर्ट्स, बाकी सारे सब चीज़ों की एक्सेस दे दूंगा, बट आपको कस्टमर्स की एक्सेस नहीं दूंगा कि आप मेरे कस्टमर्स का डेटा डाउनलोड कर सको, ठीक है। It gives different powers to different people. अच्छा जी, ये आपके बेसिकली सारे के सारे सेटिंग्स का सेक्शन है जिसमें मैंने कुछ चीज़ें छोड़ दी हैं, इसको मुझे याद रखिएगा, जहन में रखिएगा ताकि मैं इसको बाद में भी कवर करवाऊँ। मैंने इसमें आपको पेमेंट्स का सेक्शन छोड़ दिया, मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए शिपिंग एंड डिलीवरी का सेक्शन छोड़ दिया, और मैंने यहाँ पे आपके लिए टैक्सेस छोड़ दिया। मेन तीन चीज़ें मैंने छोड़ी हैं जिसको हम बाद में इंशाल्लाह कवर करेंगे। अच्छा, अगर मैं यहाँ चेकआउट्स चेकआउट करवा दिया यार मैंने। आम, अच्छा, अगर मैं आप लोगों के इस सेक्शन में आता हूँ, ये जो आपके लेफ्ट साइड पे सेक्शन नजर आ रहा है आपको कंप्लीट, अगर मैं इस सेक्शन में आता हूँ तो यहाँ पे पहली चीज़ आपको होम नजर आता है। होम पे आप लोगों को आपके स्टोर की सारी की सारी जो एनालिटिक्स हैं वो नजर आ रहे होंगे। स्टार्ट में तो आपको ये नजर आ रहा है, but when you start your store आपको यहाँ पर आपके एनालिटिक्स नजर आ रहे होते हैं। चेंज हो सकती है एक्सेस, जितनी बार मर्जी चेंज करें। आपको यहाँ पे आपके स्टोर के सारे एनालिटिक्स नजर आ रहे होंगे कि आपका स्टोर परफॉर्म कैसा कर रहा है, व्यूअर्स कितने आ रहे हैं आपके स्टोर पे, ऑर्डर्स कितने हैं, आपके कस्टमर्स कितने हैं, सेल्स कितनी है, वो सारे के सारे आपके डैशबोर्ड आपको नजर आ रहा होता है। स्टैट्स होते हैं बेसिकली आपके स्टोर्स के। तो होम इज सिंपल, होम में इतनी ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। But when it comes to orders, orders is one of the important section जहाँ पे आपको कंप्लीट आपका ऑर्डर की डिटेल्स नजर आ रही होती हैं। पहली चीज़ तो ये आपको यहाँ पे आपके सारे ऑर्डर्स नजर आएंगे, दूसरा यहाँ पे ड्राफ्ट ऑर्डर, तीसरी चीज़ पे अबेंडन्ड चेकआउट। अगर मैं ऑर्डर्स पे आता हूँ तो ऑर्डर्स में आप लोगों को कस्टमर का डेटा, मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ कि ऑर्डर आपको किस तरह से नजर आते हैं। लाइव स्टोर से एग्जांपल दिखा देता हूँ आपको ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो सकें। हम्म, ये देखिए, फॉर एग्जांपल आपको ये ऑर्डर्स नजर आ रहे हैं यहाँ पे सारे, ठीक है। अगर मैं इस ऑर्डर पे क्लिक करता हूँ, देखें अगर जैसा कि फॉर एग्जांपल ये ऑर्डर है वन डबल जीरो फोर, इसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देखें मेरे पास कस्टमर का ऑर्डर नंबर, ऑर्डर नंबर, इसका पेमेंट स्टेटस, ऑर्डर फुलफिल हुआ या नहीं हुआ, आर्काइव हुआ या नहीं हुआ। नीचे देखें मेरे पास सारी डिटेल्ड जो उन्होंने ऑर्डर किया है वो सारी नजर आ रही हैं चीज़ें, अमाउंट कितनी पे की है, अमाउंट कितनी पे की है वो आ रहा है मेरे पास। अगर साइड बार पे आता हूँ तो मेरे पास कस्टमर का डेट, नाम, ऑर्डर के कितने ऑर्डर किए हैं उसने, एक। यहाँ पे देखें उसका email address, shipping address, billing address, same as shipping address. अब आप लोग, आप लोगों को ये क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए कि सर ये सेम एज शिपिंग एड्रेस क्यों आ रहा है। अच्छा, नीचे आते हैं, कन्वर्सेशन हिस्ट्री है, वो कहता है उसने एक सेशन आया वेबसाइट पे, वेबसाइट पे आया, एक सेशन में ही उसने चीज़ को बाय कर लिया। नीचे आते हैं फ्रॉड एनालिसिस, इससे बाद में आते हैं, छोड़ दें इसको फिलहाल क्या है। तो आपको ऑर्डर हिस्ट्री में आपको ये डिटेल नजर आ रही है चीज़ें कि आपको क्या क्या चीज़ें नजर आती हैं। बट अगर आप ऊपर मेन्यू में आते हैं, मेन्यू में तो रीस्टॉक, रीस्टॉक का मतलब ये है कि आप ऑर्डर को रीस्टॉक ले जाएं। नीचे आते हैं रिटर्न आइटम्स, आप इसको रिटर्न आइटम कर देंगे तो ये रिटर्न में चला जाएगा। एडिट, ऑर्डर की डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं, मोर एक्शन में जाते हैं, ऑर्डर को duplicate, unarchive, print order page, packaging slip और ऑर्डर का स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। अब पैकेजिंग स्लिप क्या होती है, किसी को आइडिया है what is packaging slip? Packaging slip क्या होती है? पैकेजिंग स्लिप आप लोगों ने देखा होगा जब भी आपका दराज से या किसी, अ, भी, अ, वेबसाइट से ऑर्डर आता है तो उसके बैक साइड पे जो एक स्लिप लगी होती है उसको पैकेजिंग स्लिप कहा जाता है। अगर मैं आपको, अ, क्लिक करके दिखाऊं तो ये देखें, ये देखें, ये पैकेजिंग स्लिप इस तरह से होती है जिसमें आपका एड्रेस, बिलिंग एड्रेस, आपका ऑर्डर की डिटेल और बाकी सारी चीजें नजर आती हैं आपको। पैकेजिंग स्लिप जब भी कस्टमर ऑर्डर करता है तो ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाती है, आपको जरूरत नहीं होती। ऑर्डर का पेज आपने प्रिंट करना हो तो ऑर्डर का पेज भी यहाँ से प्रिंट हो सकता है, इसमें ऑर्डर की सारी डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी, बट वो जरूरत नहीं होती, सिर्फ पैकेजिंग स्लिप की ही जरूरत होती है आपको। ठीक है, तो ऑर्डर पेज पे आपको इंडिविजुअल ऑर्डर की डिटेल मैंने बता दी है आपको, हर ऑर्डर किस तरह से क्रिएट होता है, ऑर्डर में क्या क्या डिटेल नजर आती है आपको, सारी चीजें आपको यहाँ पर नजर आ रही हैं। ट्रैकिंग आईडी आपको, अ, जो है डिलीवरी जो कंपनी है वो देगी, जो कोरियर कंपनी है वही प्रोवाइड करेगी आपको। ठीक है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे ऑर्डर पेज पर नजर आएंगी। ड्राफ्ट ऑर्डर्स, अगर आप ड्राफ्ट ऑर्डर्स की बात करते हैं तो ड्राफ्ट ऑर्डर्स में आप लोगों को वो ऑर्डर नजर आएंगे जो आप खुद से क्रिएट करते हो, कस्टम ऑर्डर क्रिएट करते हो। जैसा कि फॉर एग्जांपल किसी ने आपको बैंक पेमेंट कर दी, ठीक है, बैंक पे पेमेंट कर दिया आपको और कहा यार ये चीज़ भेज देना मुझे, तो आप वेबसाइट पे वो ऑर्डर क्रिएट कर दोगे खुद से, जिसमें आप कस्टमर का नाम, प्रोडक्ट, डिटेल सारी ऐड कर दोगे और वो ऑर्डर ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। मैं आप लोगों को ऑर्डर क्रिएट करके भी दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को स्टोर, अगर कोई, कोई आप में से स्टोर मैनेजमेंट की जॉब करना चाहता है या वीए की जॉब करना चाहता है और कस्टमर आपके पास आके क-, कोई क्लाइंट आपके पास आके कहे कि हमें, अ, यार ये ऑर्डर क्रिएट कर दो मेरे उस कस्टमर के लिए, तो आप ऑर्डर क्रिएट करना आपको आता हो। देखें जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे ड्राफ्ट में, आपके पास यहाँ पे क्रिएट ऑर्डर का बटन नजर आ रहा होगा। ठीक है, यहाँ पर आपने सबसे पहली चीज जो ऐड करनी है, आपने प्रोडक्ट ऐड करनी है, आपने प्रोडक्ट ऐड करनी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं कोई भी एक प्रोडक्ट ऐड कर देता हूँ।
जैसे मैंने ये ऐड कर दिया, ठीक है, ऐड किया। अब नेक्स्ट मेरे पास कस्टमर आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे मेरे कस्टमर की सारी डिटेल्स आ रही है जो मेरे कस्टमर्स हैं इस टाइम। फॉर एग्जांपल मैंने ऑर्डर क्रिएट करना है इसके लिए ये, ठीक है, ये सिलेक्ट किया मैंने, ये मेरे पास सारी अमाउंट्स आ रही हैं, पेमेंट ड्यू लेटर, या उसके बाद एक शिपिंग एड्रेस इसका आ रहा है, या बल्कि ठहरे अगर मैं यहाँ पे एक्चुअल कस्टमर सेलेक्ट करता हूँ, कस्टमर, यहाँ पर मैं एक कस्टमर ऐड करता हूँ, जैसा कि मैंने ये ऐड किया, ठीक है, ये उसकी सारी डिटेल्स आ गई, ईमेल एड्रेस आ गया, शॉप शिपिंग एड्रेस आ गया। अब यहाँ पे देखें आपके पास ऑप्शन आ रहा है सेंड इनवॉइस, क्या आपने इस कस्टमर को इनवॉइस भेजनी है जो कि आप, जो कि वो आपको पे कर दे, या मार्क एज पेड। आप उसको अगर आपने बैंक से पहले ही कलेक्ट कर लिए पेमेंट बैंक में या किसी भी इजी बीजी पैसा कैश के थ्रू किस तरह भी कलेक्ट कर लिए, तो आप मार्क एज पेड कर देंगे, ये ऑर्डर आपकी वेबसाइट पे क्रिएट हो जाएगा एंड इसका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। न्यू कस्टमर के लिए ऑर्डर क्रिएट करना हो तो कैसे क्रिएट करेंगे? वेरी गुड क्वेश्चन कि न्यू कस्टमर के लिए ऑर्डर क्रिएट करना हो तो कैसे क्रिएट करेंगे। आप एक फ्लो देख लें, पहले छोटा सा फ्लो समझा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको वो समझाता हूँ कि न्यू कस्टमर के लिए ऑर्डर क्रिएट करना हो तो कैसे करेंगे। ये सारी ये सारी चीज़ें आप लोग समझ लें, क्योंकि यही आप लोगों को अमेजॉन वर्चुअल असिस्टेंट में भी काम आएंगी और यही आपको Shopify वर्डप्रेस वर्चुअल असिस्टेंट में भी काम आएंगी, तो इसको गौर से समझ लें। देखें, जब भी ऑर्डर स्टार्ट होता है, जब भी कस्टमर ऑर्डर करता है, तो पहले वो क्या करता है, अकाउंट क्रिएट करता है वेबसाइट पे, ठीक है, अकाउंट क्रिएट करता है। दूसरे स्टेप पे जाके वो क्या करता है, दूसरे स्टेप पे वो करता है प्रोडक्ट्स सेलेक्ट करता है। बट अगर आपने ही मैनुअल ऑर्डर क्रिएट करना है उसका, कस्टमर वो आपकी वेबसाइट पर रजिस्टर्ड ही नहीं है, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कस्टमर का अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, मैनुअली कस्टमर को क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। पहले कस्टमर को रजिस्टर करेंगे, फिर प्रोडक्ट ऐड करेंगे, फिर ऑर्डर क्रिएट होगा। जब तक ये प्रोसेस नहीं होगा तो कम, काम आपका कंप्लीट नहीं होगा। वो हमारा नेक्स्ट फेज है, मैं नेक्स्ट फेज पे आता हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे इसको मार्क एज पे पेड कर देंगे या उसको इनवॉइस सेंड कर देंगे जो कि वो पे कर सकता है किसी भी टाइम जब भी उसको टाइम मिले। तो ये आपका ड्राफ्ट होता है जिसमें आप डिफरेंट ऑर्डर्स क्रिएट कर सकते हो मैनुअली। अच्छा, अब आते हैं जो आपका नेक्स्ट सेक्शन है, abandoned checkout. Abandoned checkout basically वो कस्टमर्स होते हैं जो कि आपकी वेबसाइट पे रजिस्टर्ड हो जाते हैं या प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड करते हैं, रजिस्टर होने के बाद प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड करते हैं और फिर दोबारा फॉलो अप नहीं करते। अच्छा जी, आ, सर इस ये ईमेल आ जाती है क्लाइंट को? हाँ, ईमेल आ जाती है, ईमेल नहीं आती बट आपके अबेंडन चेकआउट में शो होना स्टार्ट हो जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ अबेंडन चेकआउट भी आप लोगों को मैं एग्जांपल दिखा देता हूँ, अपने स्टोर से दिखा देता हूँ आप लोगों को मैं।
ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि अबेंडन चेकआउट कैसे होते हैं। ये देखें, ये अबेंडन चेकआउट है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखें मेरे पास डिटेल आ रही है उसकी कि कस्टमर ने प्रोडक्ट्स ऐड की कार्ट में, अपना ईमेल आईडी हर चीज़ ऐड कर दी एंड then they left, उन्होंने दोबारा फॉलो अप नहीं किया, ठीक है। बट इसमें मैंने एक रिमाइंडर लगाया हुआ है कि जैसे ही अबेंडन चेकआउट हो तो कस्टमर को एक घंटे के अंदर अंदर ईमेल चली जाए कि यार तुमने चीज़ें कार्ट में ऐड की थी बट बट अभी तक तुमने बाय नहीं की, इसको चेकआउट कर लें, ठीक है। ये ये अबेंडन चेकआउट होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है नो अकाउंट, उन्होंने अकाउंट क्रिएट नहीं किया, बट क्या है ईमेल जब चेकआउट पेज पे जाके उन्होंने अपना ईमेल आईडी ऐड किया, नेम ऐड किया, एड्रेस ऐड किया, बट अकाउंट नहीं क्रिएट किया वेबसाइट पे। अबेंडन चेकआउट थर्टी डेज तक रहते हैं, उसके बाद एक्सपायर हो जाते हैं। नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं कि ऑटोमेटिकली ईमेल ऑटो जनरेट होती है। नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं कि उनका डेटा जो है, कस्टमर का डेटा अपने पास सेव कर लेते हैं, then we use this data for marketing purposes. यहाँ तक क्लियर है सबको? मल्टीपल रिमाइंडर, जितने मर्जी रिमाइंडर सेंड कर लें आप, लेकिन अगर एक से ज्यादा रिमाइंडर सेंड करेंगे कस्टमर इरिटेट हो जाएगा और आपकी वेबसाइट पे कभी आएगा ही नहीं। रिमाइंडर कहाँ से लगेगा सारा करेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद आपका प्रोडक्ट्स का सेक्शन है, जहाँ पे आप अपनी प्रोडक्ट्स ऐड करते हो, सारी डिटेल्स ऐड करते हो प्रोडक्ट्स की। इस, इस, इस पे हम बाद में आते हैं, पहले कस्टमर्स कर लें, क्योंकि क्योंकि कस्टमर्स का डायरेक्ट ताल्लुक होता है आपकी प्रोडक्ट्स के साथ या ऑर्डर्स के साथ, ऑर्डर्स के साथ। आप यहाँ पे कस्टमर्स ऐड कर सकते हैं। जैसे आपको मैंने बताया कि अगर आप मैनुअल ऑर्डर क्रिएट करना चाहते हैं किसी के लिए और वो कस्टमर आपकी लिस्ट में नहीं है या आपके पास नहीं एडेड, तो पहले उसका अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। देखिए नाम, फॉर एग्जांपल नाम लिख के यहाँ पे मैं करता हूँ, नाम लिख लेता हूँ मोहम्मद शुएब। मैंने बहुत डिटेल में बताया यार कि क्यों हम मैनुअल ऑर्डर क्रिएट करते हैं, ठीक है। उसका ईमेल आईडी एंटर करेंगे, फ़ोन नंबर एंटर करेंगे। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से चेक कर सकते हैं कि कस्टमर को मार्केटिंग ईमेल सेंड करनी या नहीं करनी। उसके बाद कस्टमर का जो प्राइमरी एड्रेस है, जहाँ पे उसको चीज़, जो उसका मेन जो एड्रेस है उसका मेन, वो एड्रेस ऐड करेंगे। आपने टैक्स कलेक्ट करना है या नहीं करना प्रोडक्ट पे, ठीक है। अगर आप इसको चेक कर देंगे तो टैक्स कलेक्ट होगा, नहीं चेक करेंगे तो टैक्स कलेक्ट नहीं होगा। उसके बाद कस्टमर के नोट ऐड करना है, टैग ऐड करने हैं, ठीक, उसको सेव करेंगे तो आपका कस्टमर क्रिएट हो जाएगा। And then you can create manual orders for them. Tax collect जो होता है बेसिकली वो डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री में सेल कर रहे हो। अगर आप किसी ऐसे कंट्री में सेल कर रहे हो जहाँ फॉर एग्जांपल, दूसरा फिर टैक्स का, टैक्स एक और अभी वे है कि uh, क्या पाकिस्तान में रहते हुए आप टैक्स कलेक्ट करते हुए नहीं करते? नॉर्मली आप नहीं करते जी, सेल्स टैक्स कलेक्ट नहीं करते जब आप पाकिस्तान में कर रहे होते हो। हाँ, अगर आप यूएसए में अपना स्टोर चला रहे हो और यूएसए में ही रह रहे हो, आपकी कंपनी यूएसए में रजिस्टर्ड है या कनाडा में रजिस्टर्ड है, फिर आपको उसके हिसाब से टैक्स कलेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि आपको वहाँ पे टैक्स फाइलिंग करनी पड़ती है। पाकिस्तान में टैक्स फाइलिंग नहीं करता कोई भी, बड़े बड़े स्टोर जो मिलियन डॉलर स्टोर चला रहे हैं वो भी टैक्स टैक्स फाइलिंग नहीं करते। तो पाकिस्तान में रहते हुए आपको जरूरत नहीं है, बट अगर आप अमेरिका किसी और कंट्री में रह रहे हो जिसके लॉज आपको हर हाल में फॉलो करने हैं, तो फिर आपको हर हाल में टैक्स कलेक्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं करना पड़ेगा। कस्टमर खुद क्यों नहीं रजिस्टर हो रहा? या यासिर हसन, अगर आप थोड़ी देर अगर आप गौर से सुन रहे होते लेक्चर को तो मैंने बताया था समटाइम कस्टमर आपको को जानने वाला कोई दोस्त, कजन, वो आपको आउटसाइड पेमेंट कर देता है आपके बैंक में या कैश आपको पेमेंट कर देता है, उसका आपने ऑर्डर क्रिएट करना है वेबसाइट पे, तब आप इस तरह का काम करते हो। अदरवाइज कस्टमर खुद ही ऑर्डर क्रिएट करता है और अकाउंट भी खुद ही क्रिएट करता है। पाकिस्तान में बैठ के यूएसए से टैक्स नहीं लेंगे यार, क्यों लेंगे टैक्स जब आप आपकी कंपनी पाकिस्तान, देखें आप लोग शायद टैक्स को टैक्स को जो है ना वो आ, आ, समझ नहीं पा रहे, या आप लोग टैक्स टैक्स को जो है ना वो इसे कहते हैं ना मिसअंडरस्टैंड कर रहे हो। नॉर्मली होता ही है कि टैक्स आप पे उसी कंट्री का अप्लाई हो रहा होता है जहां पे आप अपना स्टोर चला रहे हो। अगर आप पाकिस्तान में स्टोर चला रहे हो अपना, तो पाकिस्तान में पाकिस्तान का टैक्स रेट अप्लाई होगा। अब देखिए, अगर आप किसी रेस्टोरेंट पे जाते हो, अगर आप किसी एक ऐसी फास्ट फूड चेन पे जाते हो जो कि इंटरनेशनल है, जैसे मैकडोनल्ड्स ले लें आप, ठीक है, मैकडोनल्ड्स ले लें। अगर आप मैकडोनल्ड्स पे जाते हो, क्या मैकडोनल्ड्स आपसे जो सेल्स टैक्स चार्ज करता है वो यूएसए का रेट चार्ज करता है? आपसे पाकिस्तानी से आप, आपसे पाकिस्तान का रेट चार्ज करता है वो सेल्स टैक्स। तो आप जिस कंट्री में स्टोर चला रहे होते हो उसी कंट्री का सेल्स टैक्स अप्लाई हो रहा होता है। अगर आपका स्टोर रजिस्टर्ड है, आप टैक्स पे करते हो, मंथ एनुअल टैक्स रिटर्न करते हो, रिटर्न फाइल करते हो अपने स्टोर की, फिर आपको टैक्स कलेक्ट करना पड़ेगा। बट 90% जो ऑनलाइन स्टोर्स हैं वो टैक्स पे रजिस्टर्ड ही है, टैक्स नेट में है ही नहीं वो, ठीक है, तो इसलिए उस पर टैक्स कलेक्ट नहीं होता। और दूसरी चीज, टैक्स आप नहीं पे कर रहे होते, कस्टमर पे कर रहा होता है। ये चीज ध्यान में रखिएगा कि चाहे सेल्स टैक्स हो जो भी हो, वो कस्टमर से आप ले रहे होते हो। अगर आपने टैक्स कलेक्ट करना है तो उसको आप प्रोडक्ट की प्राइस में ऐड कर दोगे, ना कि आप अलग से टैक्स चार्ज करोगे कि यार इतना इतना टैक्स है तुम्हारा। क्योंकि देखें, आप जब भी रेस्टोरेंट पे जाते हो, आपने अगर दस हजार का खाना खाया होता है ना, दस हजार का खाना खाया होता है, तो सोलह सौ रुपये उस पर तकरीबन, या अगर सिक्सटीन परसेंट टैक्स की बात करते हो तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपने सोलह सौ टैक्स पे किया, अगर आपको दस हजार बिल बना और उस पर सोलह सौ टैक्स नजर आ रहा है आपको, तो ये सोलह सौ रुपये पे करना आपको बहुत चुभेगा। दस हजार आपको नहीं तंग करेगा, दस हजार आपको कुछ नहीं करेगा, दस हजार आप खुशी खुशी पे करोगे। बट जो सोलह सौ रुपये आपको नजर आ रहे होंगे ना, वो आपको होगा यार ये क्या बकवास, इस पे भी टैक्स। तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, अपनी जो प्राइस है ना, सेल्स प्राइस, उसमें सेल्स टैक्स ऐड कर देते हैं। जैसे आपकी जो, जैसे आप कोई जो ई टेबल्स बाय करते हो, जो ग्रोसरी आप करते हो, उसमें सेल्स टैक्स जो है नॉर्मली आपकी प्राइस में ही एडेड होता है। तो आप एक्स्ट्रा से टैक्स नहीं ऐड कर रहे होते, आप अपनी जो सेल्स प्राइस है उसमें ही टैक्स ऐड कर रहे होते हो। तो जो आपकी प्राइस एक्चुअली ऐड हो रही होती है वो सेल्स टैक्स ऐड करके आप करते हो, अगर आप पे करना चाहते हो, अदरवाइज आप ना करें, ठीक है। क्लियर टैक्स का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है कुछ? For each order we create a customer और जस्ट फॉर ड्राफ्ट। हर ऑर्डर के लिए किस लिए करना है उमर गिलानी? आपको सिर्फ उसी ऑर्डर उसी का करना है जो कि कस्टमर आपको आउटसाइड पेमेंट कर दे, जो आप मैनुअल ऐड करना चाहते हो कस्टमर्स। क्रैक सॉफ्टवेयर से आजकल बहुत वायरस आ रहे हैं, बहुत वायरस आ रहे हैं, रैंसम वायरस बहुत आ रहे हैं लोगों के सिस्टम्स में। तो अपने सिस्टम्स को ज़रा बचा के रखा करें वायरस से, क्योंकि बहुत वायरस आ रहे हैं आजकल, और वो, वो, वो वायरस ऐसे हैं जो कि आपके हार्डवेयर को भी ख़राब कर देते हैं। चलें जी, खैर आते हैं अपने, तो आप यहाँ पे मैनुअल कस्टमर्स क्रिएट कर सकते हो करना चाहें तो। इसी तरह से आपके एनालिटिक्स, यहाँ पे आपकी कंप्लीट रिपोर्टिंग आपको नजर आ रही होती है आपके स्टोर की, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका स्टोर परफॉर्म कैसा कर रहा है।
आ, लोग नॉर्मली जो आपका एनालिटिक्स है उसको अंडर एस्टिमेट करते हैं, एनालिटिक्स को अंडर एस्टिमेट करते हैं। आपको शायद हमें हमें अंदाज़ा नहीं होता कि एनालिटिक्स की क्या पावर है। अगर फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल आपने एक पर्सन रखा मार्केटिंग के लिए और आपने उसको टारगेट दिया कि यार तुम जो है ना मार्केटिंग करो, और मार्केटिंग में आपने यूएसए को टारगेट करना है मेनली, और आपने उसको इस एनालिटिक्स की रिपोर्ट, इस एनालिटिक्स की एक्सेस नहीं दी हुई है आपने उसको। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, टेस्ट केस समझा रहा हूँ जो नॉर्मली मैं भी करता हूँ। मैं अपने जो जिन लोगों को मैं रखता हूँ तो उन लोगों को टास्क देता हूँ कि यार तुमने मेरे स्टोर की मार्केटिंग करनी है यूएसए में, यूएसए के लिए मार्केटिंग करनी है तुमने, टारगेट यूएसए को करना है। बट मैं उनको एनालिटिक्स की एक्सेस नहीं देता, जस्ट ये जानने के लिए कि क्या वो फेकिंग कर रहे हैं या वाकई कोई काम कर रहे हैं। तो जब मैं यहाँ पे आता हूँ तो अगर मुझे लग रहा हो कि मुझे यहाँ पे नजर आया कि पाकिस्तान से आपकी 90% ट्रैफिक आपको पाकिस्तान से आ रही है, दस परसेंट सिर्फ यूएसए से आ रही है, तो क्या मेरी मार्केटिंग सही डायरेक्शन में जा रही है? नो, एग्जैक्टली नो। तो आपको यहाँ पे अंदाजा हो जाएगा कि आपका जो वर्कर है वो सही डायरेक्शन में काम कर रहा है या नहीं कर रहा। इसी तरह से आपको ट्रैफिक सोर्सेज, मैं कहता हूँ यार तुम फेसबुक पे ज़्यादा फोकस करना तुमने, बट यहाँ पे मेरी जो ट्रैफिक आ रही हो वो ज़्यादा ट्विटर से आ रही हो, तो इसका मतलब ये है कि वो फेसबुक पे फोकस नहीं कर रहा। यहाँ से मैं अंदाजा लगा लूंगा, करेक्टिव डिसीजंस लिए जा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे देखें online store sessions by device type, यहाँ पे मेरे पास आपको यहाँ पे आपको स्टैट्स नजर आ रहे हैं, स्टैट्स नजर आ रहे हैं कि आपके जो 90% ट्रैफिक है वो सेल फोन से आती है, ठीक है। और बट जो आप, आप फेसबुक ऐड जो चलाओगे, फेसबुक ऐड जो चलाओगे वो आप चला रहे हो डेस्कटॉप डिवाइसेस के लिए। क्या ये सही वो है स्ट्रेटजी है कि आपको 90% ट्रैफिक तो मोबाइल डिवाइसेस से आ रही है, बट अपने आप ऐड चला रहे हो सिर्फ और सिर्फ डेस्कटॉप डिवाइसेस के लिए? बिल्कुल रॉन्ग। फिर हम लोग कहते हैं कि हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलता। रिस्पॉन्स आप लोगों को इसी हमें इसीलिए नहीं मिलता कि हम स्टैट्स को नहीं देख रहे होते, अपनी ऑडियंस को, ऑडियंस के इंटरेस्ट को नहीं देख रहे होते। ऑडियंस के इंटरेस्ट को देख के ही आपने ऐड चलाने होते हैं या मार्केटिंग करनी होती है। तो ये स्टैट्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। मैं आपको टाइम टू टाइम आप लोगों को इन स्टैट्स को बार बार दिखाता रहूंगा और आप लोगों को करेक्टिव डिसीजंस लेने की बात आपको समझाता रहूंगा। यहाँ पे देखें ऑनलाइन स्टोर कन्वर्जन नजर आ रही है आपको, कितने लोगों ने कार्ट में ऐड किया, कितने लोग चेकआउट तक गए, कितने लोगों ने आपको, कितने सेशंस कन्वर्ट हुए आपके, तो वो आपको यहाँ पे नजर आएगा। क्वेश्चन पूछा है सिक्स सर सिक्स हंड्रेड सेशंस पे सेल्स ना हो तो मतलब there is issue with product design in case of POD. अगर 600 सेशंस पे भी सेल्स ना हो तो there is an issue, there is issue with everything. Maybe वो आपके मार्केटिंग में इशू हो, इररिलेवेंट ट्रैफिक आपको बहुत सारी आ रही हो, ठीक है, मे बी आप लोगों का वो डिजाइन में इशू हो, मे बी वो आपका वेबसाइट की जो है क्या, क्या कहते हैं क्वालिटी में डिफरेंस हो, तो वो बहुत सारे रोल चीज़ें रोल प्ले कर रही होती हैं। अ, सिर्फ एक ही नहीं होता कि आपके प्रोडक्ट डिजाइन का इशू होगा। What is session? Very good. Session का मतलब ये होता है कि कोई यूजर आपकी वेबसाइट को विजिट करता है, दैट्स इट। विजिट करके उसने टाइम स्पेंड कर लिया, चला गया। सिंपल सिंपल सी बात, सिंपल सी जो लॉजिक है वो ये है, सिर्फ डोमेन बाय करनी पड़ेगी, होस्टिंग की जरूरत नहीं होती। यहाँ पे आपको रिपोर्ट्स नजर आ रही होती हैं, आपकी मंथली रिपोर्ट्स या वीकली रिपोर्ट्स, ठीक है। तो ये आपकी रिपोर्टिंग है, उसके बाद आपके ये आपका लाइव डैशबोर्ड है। लाइव डैशबोर्ड में आप लोगों को आपके कितने विजिटर्स हैं वो नजर आ रहे होंगे यहाँ पे, टोटल सेशंस कितने हो गए हैं वो आएंगे, सेल्स कितनी है, टोटल ऑर्डर्स कितने हैं, वो सारे आपको यहाँ पे लाइव टाइम नजर आ रहे होंगे। और यहाँ पे आपको कस्टमर्स का बिहेवियर भी नजर आ रहा होगा कि कार, एक्टिव कार्ट्स में कितने लोगों ने ऐड किया हुआ है, चेकिंग आउट कितना कर रहे हैं, परचेज कितने लोगों ने कर लिया। तो ये एनालिटिक्स आपको बहुत डिटेल में नजर आ-, आते रहेंगे। Difference between orders and live view, देखें ऑर्डर्स में तो आपको वो ऑर्डर है जो कि लोगों ने प्लेस कर दिए हैं, ऑर्डर्स वो सारे नजर आते रहेंगे आपको जिनके ऑर्डर प्लेस हो गए हैं। बट जो आपका लाइव व्यू है, लाइव व्यू में आपको कस्टमर्स की लाइव एक्टिविटीज नजर आएंगी कि कितने लोग इस टाइम एक्टिव, कितने लोगों ने कार्ट में ऐड की हुई हैं प्रोडक्ट्स, कितने लोग इस टाइम चेकिंग आउट वाले पेज पे हैं, कितने लोग इस टाइम परचेज वाले पेज पे पहुंच चुके हैं, थैंक यू पेज जो होता है नॉर्मली, ये आपको लाइव दिखा रहा होता है। ये लाइव में आपको ये भी नजर आ रहा होता है कि कौन कितने यूजर इस टाइम लाइव हैं आपकी वेबसाइट पे, किस किस कंट्री से लाइव है, वो आपको नजर आता रहेगा यहाँ पे। अगर मैं आप लोगों को, चलें हम ऐसा कर लेते हैं, आप लोग अपने लैपटॉप्स पे ये जो लिंक आप लोगों को मैंने भेजा है, चैट मैंने पोस्ट किया है चैट में, आ, आप इसको जरा ओपन कीजिएगा, आप लोगों को खुद ही अंदाजा हो जाएगा। एवरीवन इन द मीटिंग, ये मैंने भेजा है, आप लोग जरा एक बार इसको ओपन कर लेंगे ना, आपको अंदाजा हो जाएगा खुद ही कि आ, ये किस तरह से अपडेट होते हैं। ये देखें, जैसे ही आप लोगों ने ऑन किया इसको, एक्टिव किया है, ये देखें मेरे पास शो होना स्टार्ट हो गए हैं यूजर्स। ये देखें, अगर मैं इसको जूम इन कर लूँ तो ये देखें पाकिस्तान से कोई आपकी क्लास में बैठ के ये आईपी यूज़ कर रहा है किसी और कंट्री की, सऊदी अरेबिया की, ये शायद सऊदी अरेबिया से भी कोई एक्टिव हो। आ, इसी तरह से देखें पाकिस्तान से आपको नजर आ रहा है। तो ये आपका लाइव आपका जो है कस्टमर बिहेवियर नजर आता है आपको, ठीक है। इसी तरह जब, जब हम नेक्स्ट अपने स्टोर क्रिएट करते जाएंगे ना, स्टोर क्रिएट करते जाएंगे तो मैं आप लोगों को ये सारा लाइव दिखाऊंगा कि आप लोगों को कार्ट में ऐड करके ऐड करके दिखाऊंगा कि देखें जी कार्ट में इतने लोगों ने ऐड किया हुआ है, चेकिंग आउट पेज पे इतने लोग हैं, परचेज में इतने, परचेज वाले सेक्शन पे इतने लोग पहुंच गए हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को मैं लाइव दिखाता रहूंगा ताकि आप लोगों को चीज़ें समझ आती रहें। टोटल सेशंस कितने लोग मेरी वेबसाइट पे आए यार, कितने देखें, देखें total number of visitors session on your online store so far today, कितने लोग अभी तक आए हैं, कितने लोग वो हैं जो कि इस टाइम एक्टिव हैं, लास्ट पांच मिनट में एक्टिव हैं। ये वो लोग हैं टोटल सेशन वाले जो लोग आए सारे के सारे, उसमें ये विजिटर शामिल हैं, बट इसमें वो लोग भी शामिल हैं जो छोड़ के चले गए स्टोर, ठीक है। बट विजिटर्स राइट नाउ, इसका मतलब ये है कि जो लोग एक्टिव हैं इस टाइम। क्लियर हो गई है ये चीज? एनी क्वेश्चंस? चलें अच्छा, मार्केटिंग में आते हैं, बल्कि मार्केटिंग के बाद में आते हैं क्योंकि अभी हमने अपने चैनल्स ऐड नहीं किए, सेल चैनल्स। जब तक सेल चैनल ऐड नहीं होंगे आपका ये मार्केटिंग वाला सेक्शन किसी काम का नहीं है। हाँ, बट जो आप लोग मुझसे बात कर रहे थे कि सर आपने कैसे ऐड किया, कैसे ऐड किया आपने आ, वो ऑटोमेटिक जब भी अबेंडन चेकआउट होता है तो किस तरह से ऐड ऐड होता है, वो देखिए ये Shopify का बिल्ट इन फीचर है कि जैसे ही अबेंडन चेकआउट हो तो कस्टमर को ईमेल चली जाए।
ये रहा देखें, ये रहा, ठीक है। तो ये इसका बिल्ट इन फीचर है इसका Shopify का कि अबेंडन चेकआउट को वो ऑटोमेटिकली ईमेल सेंड कर देता है। अच्छा, उसके बाद आते, आते हैं डिस्काउंट्स। डिस्काउंट कोड्स, इसको अगेन गौर से समझ लें। इस स्क्रीन पे कहाँ से आए हो सेटिंग में? मीन्स आप सेटिंग में भी जाएं तो आपको ये स्क्रीन नजर आ रही होती है, ये वाली देख लें। अगर आप सेटिंग में भी जाएं तो आपको ये साइड बार पे चीजें नजर आ रही हैं जो मैं करवा रहा हूँ, ये साइड बार में नजर आ रही है। डिस्काउंट कोड्स, आप लोगों ने कूपन कोड्स का नाम सुना हुआ है? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज तक कूपन कोड का नाम नहीं सुना? चलें ठीक है, नहीं सुना कोई बात नहीं। बेसिकली कूपन कोड्स ये होते हैं कि आपका एक कोड जनरेट हो जाता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि जैसे मैं कहता हूँ कि आपने, आप वेबसाइट पे आए, मेरी वेबसाइट पे चेकआउट के टाइम पे आपने ट्वेंटी परसेंट ऑफ लिखना है और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा ट्वेंटी परसेंट ऑफ, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा आपके टोटल बिल पे। तो इसको डिस्काउंट कोड कहा जाता है। जब भी आप ये कोड यूज करेंगे तो कूपन एक्टिवेट हो जाएगा और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। ये उन लोगों के लिए जो बिगिनर्स हैं, जो जिन लोगों को आइडिया है वो लोग बोरिंग ना फील करें, वो लोग भी। अच्छा जी, जैसे देखें बेबीलोन है, मैं यहाँ पर आया और यहाँ पे माई सब्सक्रिप्शंस में आया मैं, और यहाँ पर मैं आया और फॉर एग्जांपल मैंने ये बाय करना है, तो ये देखें यहाँ पे आपको डिस्काउंट कोड का ऑप्शन नजर आता है। जैसे ही मैं डिस्काउंट कोड यहाँ पे देखिए चैट ट्वेंटी परसेंट मैंने ऐड करूंगा, अप्लाई कूपन किया तो मेरा डिस्काउंट एक्टिवेट हो गया, ठीक है। अब देखें पहले फोर नाइन्टी नाइन डॉलर पे करना था मैंने, तो ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ करके थ्री नाइन्टी नाइन डॉलर मैंने पे किया। दोबारा देख लें, ये देखें फोर नाइन्टी नाइन डॉलर बिल है मेरा, मैं यहाँ पे डिस्काउंट कोड में आया, डिस्काउंट कोड मैंने एंटर किया चैट ट्वेंटी, ऐड कूपन किया तो देखें थ्री नाइन्टी नाइन डॉलर पे करना पड़ रहा है मुझे। तो this is called coupon code, जो कि आपको डिस्काउंट देता है, जिसके थ्रू आप डिस्काउंट एंजॉय कर सकते हैं। गिव अवेज ये होता है, गिव अवे का मतलब ये होता है कि आप किसी को वैसे कोई चीज दे दो, जैसे आ, जैसे फॉर एग्जांपल आप आ, को यूट्यूब चैनल वाले कर रहे होते हैं कि जी जो मेरा यूट्यूब चैनल देखता है, जो मेरा यूट्यूब चैनल देखता है उसको मैं उसमें से रैंडम लोग, दस रैंडम लोगों को शर्ट्स भेजूंगा। This is called give away. अच्छा, कूपन कैसे क्रिएट करना है, क्रिएट करने की स्ट्रेटजीज क्या है वो देख लें आप लोग, मैं आपको समझा देता हूँ डिटेल में लाइव स्टोर से, ठीक है, ताकि आप लोगों को एक बेटर लर्निंग एक्सपीरियंस मिल जाए। अच्छा जी, आम, ये देखें जी, आपका जब डिस्काउंट डिस्काउंट्स में आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पे डिस्काउंट कोड्स और और ऑटोमेटिक डिस्काउंट्स नजर आएगा। पहले मैं डिस्काउंट कोड्स कवर कर लूँ and then I will cover automatic discounts. Umar Gilani थोड़ा सब्र कर लो, सारी सारी डिटेल समझा के जाऊंगा आप लोगों को। आपके माइंड में जो जो क्वेश्चंस होंगे इससे रिलेटेड सारे कवर हो जाएंगे इंशाल्लाह। आप लोगों के पूछने से पहले पहले थोड़ा सा हौसला रखें। देखें अगर मैं क्रिएट डिस्काउंट का बटन क्लिक करता हूं तो मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन आते हैं कि डिस्काउंट कोड या ऑटोमेटिक डिस्काउंट। मैंने यहाँ पे पहले डिस्काउंट कोड क्रिएट करना है।
ठीक है, डिस्काउंट कोड में पहली चीज़ मैं नाम दूंगा यहाँ पे। डिस्काउंट कोड में पहले हम डिस्काउंट कोड लिखेंगे यहाँ पे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि मेरी, जैसे अभी सिक्स सितंबर गुजरा है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ सिक्स सितंबर, ठीक है। कि आप ये डिस्काउंट कोड एंटर करें तो आपको क्या डिस्काउंट मिलना चाहिए। अब देखें, अब मेरे पास ऑप्शन आ रहे हैं कि परसेंटेज मिले, फिक्स अमाउंट मिले, फ्री शिपिंग मिले, या बाय एक्स गेट एक्स, जैसे बाय वन गेट वन होता है। मैं कहता हूँ मुझे ट्वेंटी, मुझे परसेंटेज मिल जाए। मैं कहता हूँ कि जो भी ये डिस्काउंट कोड अप्लाई करे उसको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाए ऑर्डर पे। अब नीचे मेरे पास ऑप्शन आ रहा है कि सारे की सारी प्रोडक्ट्स पे आपने करना है, किसी स्पेसिफिक कैटेगरी पे करना है, या किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे करना है। आप चाहें तो सारी की सारी प्रोडक्ट्स पे लगा सकते हैं, चाहें तो किसी स्पेसिफिक कलेक्शन पे लगा सकते हैं। कलेक्शन का मतलब होता है कैटेगरीज, जैसे क्लॉथिंग है, जैसे शूज हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, जैसे और डिफरेंट कैटेगरी किचन आइटम्स, जैसे और बहुत सारी चीज़ें। आप चाहें तो सारी की सारी प्रोडक्ट्स पे लगा सकते हैं, चाहें तो स्पेसिफिक कैटेगरी पे लगा सकते हैं, चाहें तो किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे लगा सकते हैं, कोई एक प्रोडक्ट भी हो सकती है। अगर आप सारे स्टोर पे लगाना चाहें तो सारे स्टोर पे लगा दें। अगर आप देखें फॉर एग्जांपल, मैं आपको, आप लोग इसमें से क्वेश्चन पूछ रहे हैं मुझसे, अगर मैं आपका आंसर फिर भी कर देता हूँ, चलें। अगर यहाँ पे आपको बड़ा सोच समझ के डिस्काउंट लगाना है, जैसा कि मैं एग्जांपल देता हूँ कि आपका एक, एक, एक प्रोडक्ट है या एक कैटेगरी ऐसी है जिसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन ही दस परसेंट है, प्रॉफिट मार्जिन ही दस परसेंट है, और यहाँ पे आप ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट लगा दो, क्या ये एक अच्छी स्ट्रेटजी है? बिल्कुल गलत, बिल्कुल अच्छी स्ट्रेटजी नहीं है। कैन बी गुड इन शुरू, यानी ये शुरू में, शुरू में अपना, शुरू में लॉस करवाना भी आपको ठीक है, लॉस कोई भी नहीं करवाता, ठीक है। आप ब्रेक इवन पे सेल कर सकते हो, ब्रेक इवन पे, यानी कि जितनी इतने में आया उतने में सेल कर दो, बट कभी ऐसा नहीं होगा, कभी भी ऐसा कि आप शिपमेंट भी अपने पल्ले से पे कर रहे हो दो सौ पचास रुपए, कस्टमर तक चीज तो पहुंच रही है बट शिपमेंट भी आप अपनी जेब से पे कर रहे हो। दोबारा समझ लें कि फॉर एग्जाम्पल अगर किसी प्रोडक्ट में आपका प्रॉफिट मार्जिन ही दस परसेंट है, दस परसेंट के बाद आपको लॉस शुरू हो जाता है और उसको आप बीस परसेंट डिस्काउंट दे रहे हो, तो ये तो गलत चीज़ है ना। डिस्काउंट कोड कंपलसरी नहीं है, आप चाहो चाहें तो डिस्काउंट दें, चाहें तो ना दें। तो डिस्काउंट कोड, डिस्काउंट कोड्स आप ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट या टेन परसेंट, तो आप इसमें, इसमें ये करते हो कि आप डिफरेंट कैटेगरीज में डिफरेंट डिस्काउंट देते हो। जैसा कि क्लॉथिंग है, क्लॉथिंग में पाँच परसेंट दे दोगे। आप कहीं ब्रांड्स पे जाए ना, ब्रांड्स पे, ब्रांड्स वो कहते हैं कि जी ट्वेंटी परसेंट ऑफ लगा हुआ है या फिफ्टी परसेंट ऑफ लगा हुआ है, तो आप ब्रांड स्टोर पे जब जाते हैं तो आपको पता चलता है किसी पे पाँच परसेंट लगा हुआ है, किसी पे दस परसेंट लगा हुआ है, किसी पे दो परसेंट लगा हुआ है। तो वो इसलिए लगा होता है कि जिस प्रोडक्ट में उनका प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा है उस पर ज्यादा डिस्काउंट लगा देते हैं, जिस पे प्रॉफिट मार्जिन कम है उस पर कम डिस्काउंट लगा देते हैं। तो it depends on your category. तो जिस कैटेगरी में आपका प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा है उस पर डिस्काउंट ज्यादा लगाओगे, जिसमें कम है उसमें कम लगाओगे।
जी जी ट्वेंटी परसेंट मैंने लगा दिया किसी स्पेसिफिक कैटेगरी। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि यार ये जो सॉक्स की कैटेगरी है ना, या मग्स की कैटेगरी है, मग्स की कैटेगरी पे जो है ना ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है, ठीक है। नीचे आते हैं मिनिमम रिक्वायरमेंट। आप यहाँ पे मिनिमम रिक्वायरमेंट भी सेट कर सकते हो, जैसे आपको दराज देता है कि अगर आप एक हज़ार रुपये की शॉपिंग करो तो आपको शिपमेंट फ्री हो जाएगी, वरना आपको शिपमेंट चार्जेस पे करने पड़ेंगे। यहाँ पे आप मिनिमम अमाउंट भी ऐड कर सकते हो कि यूजर अगर सौ डॉलर की परचेजिंग करेगा तब ये डिस्काउंट अप्लाई होगा, अदरवाइज डिस्काउंट अप्लाई नहीं होगा। मिनिमम सौ की। मिनिमम क्वांटिटी ऑफ आइटम्स भी कर सकते हो कि आप मिनिमम मुझसे पांच आइटम बाय करें तब आपको बीस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। नन कर दें तो कोई कंडीशन नहीं होगी, चाहे वो पांच ऑर्डर कर दे चाहे वो पचास ऑर्डर कर दे, उसको चाहे वो सौ डॉलर की शॉपिंग करे चाहे वो बीस डॉलर की शॉपिंग करे, तो आपका डिस्काउंट कोड अप्लाई होता रहेगा, ठीक है। कस्टमर एलिजिबिलिटी, आप यहाँ पे कस्टमर एलिजिबिलिटी भी सेट कर सकते हो कि किसी स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ कस्टमर्स को आपने देना है ये डिस्काउंट, किसी एक स्पेसिफिक कस्टमर को देना है या मल्टीपल कस्टमर्स को देना है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ ये ऑर्डर सिर्फ और सिर्फ एलिजिबल है जॉन के लिए और इन तीन लोगों के लिए एलिजिबल है, ये तीन लोग ही इसको यूज कर सकते हैं और कोई डिस्काउंट यूज नहीं कर सकता इस कोड को, ठीक है। अगर आप एवरीवन कर देंगे तो सब के सब लोग ही इस डिस्काउंट को, डिस्काउंट कोड को यूज कर सकते हैं। नीचे आते हैं यूजेज लिमिट्स हैं। आप यहाँ पे number of times this discount code can be used, आप यहाँ पे कर दें फॉर एग्जांपल एक सौ, कि जैसे आप लोगों ने देखा होगा ना कि अक्सर वेबसाइट्स ऑफर देती हैं कि first two hundred customers will get twenty percent discount, तो उन्होंने यहाँ पे लिमिट सेट की होती है कि जो पहले सौ दो सौ लोग हैं वो इस डिस्काउंट कोड को यूज कर लें, जैसे ही वो दो सौ लोग डिस्काउंट कोड यूज कर लें ये कोड ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाए। या आप इसमें कर सकते हैं limit to one use per customer, एक कस्टमर एक बार यूज कर सकता है। अब कस्टमर का मतलब ये नहीं होता कि एक आईपी, एक आईपी, कस्टमर का मतलब ये होता है कि एक ईमेल एक कस्टमर। अगर एक कस्टमर ने मल्टीपल ईमेल से अकाउंट क्रिएट किया तो multiple times discount code use कर सकता है। आप यहाँ पे एक्टिव डेट, स्टार्ट डेट और स्टार्ट टाइम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। आप एंड डेट भी सेट कर सकते हैं कि इस डेट से लेके इस डेट तक ये डिस्काउंट कोड एक्टिव रहे, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाए। जैसे ही आप ये सारी सेटिंग कर लेंगे तो आपको साइड बार में सारी की सारी कंडीशंस नजर आ रही हैं। तो देखें डिस्काउंट कोड है सिक्स सितंबर, डिस्काउंट कोड है six September, available on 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 online sales channels, twenty percent off on all mugs, mugs पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ है, सबके लिए है। सौ डिस्काउंट कोड्स मैंने क्रिएट किए हैं और एक कस्टमर एक बार यूज कर सकता है, आज से एक्टिव है।
ये समझ आ गया? समरा अकबर, इतनी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप इस कोड को एक्टिव ही नेक्स्ट मंथ से कर दें, यहाँ पे स्टार्ट डेट नेक्स्ट मंथ की ऐड कर दें। मोहम्मद आसिफ, शिपिंग जोन अभी भूल जाओ यार, शिपिंग जोन जब आऊंगा तो मैं आप लोगों को डिटेल में करवा दूंगा, फिलहाल इसको देख लें आप। सर हम प्रोडक्ट को लिमिटेड लिमिटेड क्वांटिटी में भी सेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट को लिमिटेड क्वांटिटी में सेट कर सकते हैं। मोहम्मद जावेद, पहले जो करवा रहा हूँ वो तो समझ लें, उसके बाद सारा करवाऊंगा आज। ये आज टॉपिक हमारा यही है, आप लोगों को मैंने डिस्काउंट कोड और ऑटोमेटिक डिस्काउंट कोड ये सारे जनरेट करना बताना है, detailed A to Z. Other channel से भी शो होगा, हाँ जी, सब चैनल्स पे यही डिस्काउंट कोड अप्लाई होगा। प्रोडक्ट को लिमिटेड क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं यार, जब वो जब प्रोडक्ट ऐड कर रहे होते हैं तो क्वांटिटी आपके पास आ रही होती है। Can we contact website with Shopify? Can we connect website with Shopify to avail all the features और it will be separate thing? Shopify अलग चीज़ है, वो कॉमर्स अलग चीज़ है, दोनों चीज़ें कनेक्ट नहीं हो सकती जी। बाय एक्स गेट वाई भी एक्सप्लोर करके दिखा दें सर। अच्छा ओके, करवा देता हूँ। अच्छा उसके बाद फिक्स अमाउंट आती है। फिक्स अमाउंट में सेम वही प्रोसीजर है सारे का सारा। अब देखें, डिस्काउंट कोड आपने बनाना है, जो कोड यूज करेंगे लोग। नीचे आती है वैल्यू, कितना डिस्काउंट देना आपने। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ पाँच डॉलर का डिस्काउंट देना है यार आपने, ठीक है। किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे देना है, किसी स्पेसिफिक कलेक्शन, किसी कैटेगरी पे देना है, या किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे देना है। सारी प्रोडक्ट्स, स्पेसिफिक कैटेगरी, या सारी की सारी आ, किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे। अच्छा मैं कहता हूँ सारी की सारी प्रोडक्ट्स पे देना है, ऑल प्रोडक्ट्स। नीचे आते हैं मिनिमम रिक्वायरमेंट, सेम वही चीज़ें हैं कि आपने मिनिमम परचेज अमाउंट कितनी होनी चाहिए, क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, या नन। नन का मतलब ये है कि चाहे वो एक प्रोडक्ट बाय करे, चाहे वो दस डॉलर की शॉपिंग करे तो पाँच का डिस्काउंट मिल जाएगा उसको, चाहे वो सौ डॉलर की शॉपिंग करे तो उसको पाँच का डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप मिनिमम परचेज अमाउंट ऐड कर देंगे तो जब तक वो सौ डॉलर की शॉपिंग नहीं करेगा तब तक पाँच डॉलर का डिस्काउंट नहीं मिलेगा उसको। अच्छा नीचे आते हैं मिनिमम क्वांटिटी आइटम्स, जब तक वो पांच आइटम बाय नहीं करेगा या दो आइटम बाय नहीं करेगा, जो भी आप यहाँ पे ऐड करते हो तब तक डिस्काउंट नहीं मिलेगा। नीचे कस्टमर एलिजिबिलिटी सेम वही चीज़ें हैं, यूजेज लिमिट वही चीज़ें हैं, start and end date same वही चीज़ें हैं, सिर्फ यहाँ पे डिस्काउंट आपका परसेंटेज की जगह फिक्स हो जाएगा। फ्री शिपिंग, फ्री शिपमेंट शिपमेंट में ये होगा कि आप ये डिस्काउंट कोड अप्लाई करें, अप्लाई करें डिस्काउंट कोड, और आपके पास यहाँ पे सारे के सारे कंट्रीज में आप शिपमेंट फ्री कर सकते हो या किसी स्पेसिफिक सेट ऑफ कंट्रीज में कर सकते हो। जैसे आप कह दो जी मैंने सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान, बल्कि नहीं यार यहाँ पे ना जोन क्रिएट करना पड़ेगा, फिर होगा वो, ठीक है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है। आप स्पेसिफिक जोन को सिलेक्ट कर लें आ, अपने डिस्काउंट जो हमने वहाँ पे जोन क्रिएट किए हुए हैं अपने शिपमेंट में, तो उसके थ्रू आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। सारे के सारे कंट्रीज में आप शिपमेंट फ्री करना चाहें तो फ्री कर सकते हैं।
अब देखें, यहाँ पे एक और अमाउंट आ रही है। Exclude shipping rate over certain amount मैं यहाँ पे करता हूँ पचास डॉलर मैं कहता हूँ ऐसी प्रोडक्ट्स जिसका शिपमेंट रेट जिसकी शिपमेंट मैंने पचास डॉलर ऐड की हुई है, उसकी शिपमेंट फ्री नहीं मिलेगी भाई कस्टमर को। जो पचास डॉलर से नीचे नीचे शिपमेंट है, वो सारी फ्री मिल जाएगी। ये चीज़ टेक्निकल है थोड़ी सी, समझ लें इसको। टेक्निकल है थोड़ी समझ लें इसको कि आप exclude shipping rates over a certain amount वो प्रोडक्ट्स जिसमें मैंने शिपमेंट पचास डॉलर ऐड की हुई है, पचास डॉलर ऐड की हुई है, पचास डॉलर या उससे ऊपर ऊपर तो वो उस पर डिस्काउंट कोड अप्लाई नहीं होगा। बट जो पचास डॉलर से कम है, उस पर डिस्काउंट कोड अप्लाई हो सकता है ये। Minimum amount customer eligibility usage limit start and date same हुई है सारी की सारी। बाय एक्स गेट वाई अब डिस्काउंट कोड देख लें अगेन सेम उसी तरह से ही है। अब यहाँ पे देखें, थोड़ी सी, यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ चेंज होगी कि कस्टमर मिनिमम क्वांटिटी कितनी क्वांटिटी बाय करे। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ एक चीज़ बाय करे स्पेसिफिक प्रोडक्ट या कलेक्शन मैं कहता हूँ फॉर एग्जांपल अगर वो कस्टमर एक मग बाय करता है, एक मग बाय करता है कस्टमर तो उसको एक मग फ्री मिल जाएगा। ठीक है, ये फ्री मिल गया, ये फ्री कर दिया मैंने इसको। अगर ये कोड अप्लाई करता है कस्टमर तो और अगर वो एक मग बाय करता है, देखिए यहाँ लिखा हुआ है कस्टमर बायज एक एक मग बाय करे तो उसको एक मग फ्री मिल जाए। या आप यहाँ पे ये कर लें। चलें अगर मैं यहाँ पे ये करता हूँ, यहाँ मैं लिखता हूँ थ्री थ्री लिख दिया तो इसका मतलब क्या होगा? Buy three get one free very good तीन के साथ एक फ्री मिलेगा। अच्छा अगर मैं यहाँ पे ये कर दूँ, मैं कंडीशन चेंज करने लगा हूँ, मैं यहाँ पे ये करता हूँ कि फॉर एग्जांपल मैं ये कर देता हूँ। इसका मतलब क्या होगा? तीन मग्स के साथ एक सॉक्स फ्री समझ आ रही कंडीशंस क्या आप किस तरह से चीज़ों को मैनिपुलेट कर सकते हो चेंजेस कर सकते हो? अच्छा मैं कंडीशन एक और चेंज करता हूँ। मैं कहता हूँ गौर से देखिएगा। If customer buys three quantities of three pieces of mug he will get one socks और यहाँ मैं परसेंटेज करता हूँ और मैं यहाँ लिखता हूँ फिफ्टी इसका मतलब क्या होगा? तीन मग अगर बाय करेंगे तो सॉक्स पे फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा एक सॉक पे। कुछ क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना कॉन्सेप्ट चलें वेरी गुड वेरी गुड तो बाकी नीचे जो कंडीशंस हैं, वो सारी की सारी वही हैं। Customer eligibility usage limits and active dates same वही है सारी की सारी चीज़ें। तो ये आपका डिस्काउंट कोड था जो कि ऑटोमेटिक नहीं है। सिंपल डिस्काउंट कोड है, जिसमें कस्टमर को ये डिस्काउंट कोड एंटर करना पड़ेगा। अगर वो एंटर करेगा, तभी उसको ये कोड तभी तभी वो ये पर्क्स एंजॉय कर सकेगा। अगर ये डिस्काउंट कोड एंटर नहीं करेगा तो ये पर्क्स नहीं एंजॉय कर सकता वो। अच्छा on the other hand there is a way कि जो कि ऑटोमेटिक डिस्काउंट कोड्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे आप किसी रेस्टोरेंट पर जाते हो और वहाँ जाके आप बाहर ऑफर लगाई उन्होंने buy one get one pizza, तो आप उनको जाके डिस्काउंट कोड बताते हो कि ये डिस्काउंट कोड है तो मुझे एक पिज़्ज़ा फ्री दे दो। आप एक पिज़्ज़ा का ऑर्डर करते हो, बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास दो पिज़्ज़े आ जाते हैं। ऐसा ही होता है ना नॉर्मली। या आपके या, या आप कहीं किसी स्टोर पे जाते हो, वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ लगा हुआ है किसी ब्रांड पे, वहाँ जाके आप डिस्काउंट कोड बताते हो कि यार ये डिस्काउंट कोड है और ट्वेंटी परसेंट ऑफ दे दो मुझे। वो आप जब बिल बिल बनता है आपका तो वो ऑटोमेटिकली डिस्काउंट उसमें आ रहा होता है कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ है या थर्टी परसेंट ऑफ है। वही सेम स्ट्रेटजी आप यहाँ पर भी लगा सकते हो अपने Shopify में। वो कैसे करना है आपने, वो कैसे करना है आपने, यहाँ पे adjusted in the bill, very good. वो बिल बिल में कैसे एडजस्ट करने हैं आपने, तो देखिए मैं अगर क्रिएट डिस्काउंट का ऑप्शन बटन प्रेस करता हूँ और फिर यहाँ पे ऑटोमेटिक डिस्काउंट आते हैं। देखिए ऑटोमेटिक डिस्काउंट बहुत सिंपल है, आप एक मिनट में समझ जाएंगे। आपको डिस्काउंट समझ आ गए हैं तो ये तो कुछ भी नहीं है। ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक डिस्काउंट कोड पे आया, यहाँ पे आप टाइटल दे दें उसको। देखिए वहाँ पे आप क्या कर रहे थे, यहाँ पे डिस्काउंट कोड एंटर कर रहे थे। आपको मैं अगेन डिफरेंस बता दे, दिखा देता हूँ। ये देखें, अगर मैं यहाँ पर आया हूँ, क्रिएट डिस्काउंट का बटन क्लिक किया मैंने, क्रिएट डिस्काउंट कोड, तो यहाँ पे देखिए डिस्काउंट कोड लिखा हुआ है कि डिस्काउंट कोड एंटर करें। But on the other hand अगर मैं ऑटोमेटिक डिस्काउंट कोड एंटर क्रिएट करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर टाइटल लिखा हुआ है कि आपने इसको टाइटल क्या देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे टाइटल दे देता हूँ इसको सितंबर। तो देखें यहाँ परसेंटेज मैं कहता हूँ जैसे ही ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है, ये सारी की सारी प्रोडक्ट्स पे है। अगर कस्टमर मिनिमम हंड्रेड डॉलर की स्पेंडिंग करता है, हंड्रेड डॉलर की परचेजिंग करता है, तो उसको ऑटोमेटिकली ट्वेंटी परसेंट बिल में डिस्काउंट ऐड कर देगा। समझ आई है या नहीं आई? Flat twenty percent similarly automatic मिल जाएगा उसको, कोई कोड एंटर करने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से इसी तरह से आप आप यहाँ पे स्पेसिफिक कैटेगरीज स्पेसिफिक कैटेगरीज या स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स पे भी डिस्काउंट दे सकते हो। मिसबा सलीम फर्स्ट केस में बिल में कैसे ऐड होगा, जैसे आप लोगों को मैंने यहाँ बताया था कि आप जब तक डिस्काउंट कोड एंटर नहीं करोगे तब तक वो आपका डिस्काउंट अप्लाई नहीं होगा। आप लिमिट यहाँ पे कोई भी ऐड कर दो, आप चाहे तो आप चाहें तो मिनिमम क्वांटिटी ऐड कर दें कि एक प्रोडक्ट अगर बाय करे, मिनिमम एक एक प्रोडक्ट बाय करे तो उसको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट ऑटोमेटिकली मिल जाए। प्रोडक्ट में मेंशन नहीं होगा, ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा, कस्टमर को सरप्राइज मिलेगा। जब वो बिल बिल बिलिंग पेज पे जाएगा, चेकआउट पेज पे, तो वहां पे उसका ऑटोमेटिकली डिस्काउंट शो हो रहा होगा कि ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है यार तुम्हें। फैजान अली अभी प्रोडक्ट की कैटेगरी हमने नहीं डिस्कस की, वो करते हैं, वो भी डिस्कस डिस्कस करेंगे, फिर आपको अंदाजा हो जाएगा। कैटेगरीज तभी बनती हैं एग्जैक्टली, जब आप कैटेगरी जब आप प्रोडक्ट ऐड कर रहे होते हो तभी कैटेगरीज बनाते हो आप। मार्केट कर सकते हो, आप मार्केट कर सकते हो। आप वहां पे एक बैनर लगा दो कि जी Buy two get one free, you don't need any code, ठीक है, मार्केटिंग कर सकते हो आप। अच्छा, फिक्स अमाउंट पे डिस्काउंट लगाना चाहते हो, फिक्स अमाउंट डिस्काउंट लगा दो कि यार जितना भी वो परचेजिंग कर ले उसको ट्वेंटी डॉलर का ट्वेंटी डॉलर का डिस्काउंट दे देना। अगर वो एक एक ऑर्डर बाय करता है उसको ट्वेंटी डॉलर का डिस्काउंट ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। You don't have to ask them to enter discount code. Discount code आपको बताने की जरूरत नहीं है, जैसे ही वो चेकआउट पेज पे जाएगा डिस्काउंट ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। And the last thing is, and the last thing is buy one get get Y, यानी buy one get one, buy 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 two get one, buy three get two, इस तरह करके आप कोई भी डिस्काउंट अप्लाई कर सकते हो। बट यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली अप्लाई होगा, आपको खुद से बताने की जरूरत नहीं है कस्टमर को कि यार तुम्हें डिस्काउंट मिल रहा है, या आपको डिस्काउंट कोड एंटर करवाने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। कि एक क्वांटिटी अगर बाय करता है किसी स्पेसिफिक कैटेगरी में से तो उसको एक चीज़ फ्री मिल जाएगी उस कैटेगरी में से जो आप सिलेक्ट करते हो यहाँ पे। And rest of the conditions are same, बाकी सारी चीज़ें सेम है। क्लियर? सब समझ आ गई? अब आप लोग अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, जो भी क्वेश्चंस आप लोगों के माइंड में हैं, आप चाहें तो, बल्कि नहीं, वॉइस पे आपको लाइव आके क्वेश्चन फ्राइडे को अलाउ करूँगा। आ, अच्छा जी, बस वो थारी ऑर्डर वाले पेज की समझ नहीं आई थोड़ी, ऑर्डर वाले चलें आ जाएगी आहिस्ता आहिस्ता, ट्राई करना। इनफ फॉर टुडे। अच्छा, जो ऑफ सेल पे ऑफ लगा लगाते हैं डिस्काउंट में उससे कॉन्फ़िगर नहीं होता। नहीं जी, वहाँ वो डिस्काउंट से ही होता है, यहीं से Configuration होती है उसकी। Sir I missed yesterday's lecture, आपने जो डेमो स्टोर दिखा रहे हैं इसके लिए आपने डोमेन बाय की है? नहीं, जो डोमेन बाय नहीं की, सिर्फ आपने Shopify डॉट कॉम पे जाना है, Shopify डॉट कॉम पे जाना है आपने, and you can just create account there. अगर अकाउंट क्रिएट कर लेंगे तो आपके सामने ये चीज़ आ जाएगी। सर बाकी प्रैक्टिस से पता चलेगा। अच्छा okay, fully clear. In general legal name of the company, store name, हाँ स्टोर नेम ही आएगा बिल्कुल। आज तक के लिए बहुत अच्छा। ओके सर थोड़े ऑर्डर बता दें थोड़ा सा। ऑर्डर वाला पेज यार क्या बताऊँ उसमें, ऑर्डर ऑर्डर पेज में से आपको सारे ऑर्डर ही नजर आएंगे जो कस्टमर ऑर्डर करते हैं आपके स्टोर पे आके। Best ways to inform about discount, हाँ कस्टमर को इन्फॉर्म तो करना जरूरी है ऑब्वियसली। मार्केटिंग कर सकते हो उसके फेसबुक पेजेस पे, इंस्टाग्राम पे और कहीं पे भी। सर एक मैंने manually store discount code add कर रहे हैं और सेकंड में ऑटो जनरेट है, राइट? हाँ जी। मेटा फील्ड्स वाला दोबारा बता दें। मेटा फील्ड्स एहसन रजा, मेटा फील्ड्स बेसिकली होती हैं कि आप आ, जब भी कोई एसईओ करते हो या प्रोडक्ट को गूगल प्लेटफॉर्म पे ऐड करते हो तो उसकी कुछ फील्ड्स ऐसी होती हैं जो गूगल को अंडरस्टैंड करवाने के लिए ज़रूरी होती हैं कि यार ये क्या चीज़ है बेसिकली। तो वो फील्ड्स Shopify ने अब ऐड की हैं, वो किस तरह से फिल फिल करनी है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा।
गिव अवेज का ऑप्शन भी है। गिव अवेज यार, गिव अवेज का ऑप्शन क्या देना है यहाँ पे? गिव अवेज तो ऑटोमेटिक होता है कि यार तुम मेरे स्टोर पे आए हो तो मैं तुम्हें ये दूंगा, दो शर्ट दे दूंगा, तुम मेरे चैनल पर, तुम मेरे चैनल को बीस मिनट देखो, मैं तुम्हें एक शर्ट दूंगा। तो ये तो गिव अवेज आप खुद करते हो, यहाँ पे गिव अवेज का ऑप्शन नहीं होता। डिस्काउंट ऐप्स इसमें क्या फ़र्क है? डिस्काउंट ऐप्स और इसमें क्या फ़र्क है? काफ़ी डिटेल है, पर लोग ऐप्स क्यों यूज़ करते हैं? गुलाम फरीद, पैसे ही लगाने हैं, जिस तरह मर्जी लगा लो। सेल चैनल लीगल अगेन बता दें। सेल चैनल यार आप किस किस चैनल्स पे सेल करना चाहते हो, चाहे फेसबुक पे सेल करना चाहते हो, इंस्टाग्राम, गूगल। और लीगल का मतलब ये कि जो लीगल पेजेस आपके वेबसाइट पे होना ज़रूरी है, जिसमें आपका रिफंड पॉलिसी है, terms and terms of service है, या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, रिफंड पॉलिसी, वो सारे लीगल पेजेस होते हैं। अच्छा, discount code and coupon code repeat कर दें and why we create. Net चला गया था मिस, रिपीट तो नहीं हो सकता इकरा का यूँ कि सारा मैं आपको वही रिपीट कर दूँ डिस्काउंट कोड, आधा पौना घंटा लगा है मुझे समझाने में। ये डिस्काउंट कोड्स का मतलब ये होता है कि आप कूपन कोड जनरेट करते हो, आ, कोई कोड जनरेट कर दे, कर देते हो जिसको यूज़ करते हुए लोग डिस्काउंट्स ले सकते हैं। अगर आपको कोई इशू आता है किसी भी चीज़ में, आप प्रैक्टिस करें, इशू आता है तो फेसबुक ग्रुप में पोस्ट करें, I will definitely answer there. What is that thing जिस पे आप शुरू में गुस्सा हुए थे? मिस छोड़ दें। सर थर्ड सर डोमेन कैसे ऐड कर सकते हैं? बाद की बात है, डील जितना करवाया उतना कर लो। वुड नीड प्रैक्टिस। हाँ जी, एक रिक्वेस्ट थी, हाँ जी करें रिक्वेस्ट। सर डोमेन लेनी है, फिर अभी डोमेन लेने की, अभी आपको डोमेन ना डोमेन लेने की ज़रूरत है ना होस्टिंग लेने की ज़रूरत है। सिर्फ जो मैंने काम करवाया है कि Shopify पे अकाउंट बनाएं और जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसको एक बार गो थ्रू कर लें, आपको मिल जाएगा। Will Google merchant highlight the discount? Google merchant नहीं हाईलाइट करेगा। सर काइंडली मेटा फील्ड के बारे में एक दफ़ा रिपीट कर दें, कर दिया मैंने। ड्राफ्ट्स बता दें। ड्राफ्ट्स यार मैनुअल ऑर्डर्स होते हैं जो आप क्रिएट करते हो। ऑर्गेनिक ट्रैफिक किसके थ्रू आती है? गूगल के थ्रू आती है यार। व्हाट आर सेल चैनल्स बता दिया मैंने। ऑन पेज एसईओ के लिए, अच्छा ओके। uh, एक रिक्वेस्ट थी चेकआउट दोबारा थोड़ा सा गो थ्रू कर दें प्लीज़, मुझे काफ़ी चीज़ें भूल रही हैं सम्राट, पर जो जो चीज़ें भूल रही हैं वो मुझे बताएं, मैं ज़रूर डिस्कस कर लूँगा। बट ऐसा नहीं हो सकता कि मैं चेकआउट का पूरा पेज ओपन करके दोबारा से एक्सप्लेन करूँ, आ, वो डिफिकल्ट हो जाएगा थोड़ा। आ, अगर हमने सारी प्रोडक्ट से पाँच परसेंट डिस्काउंट फ्रंट एंड पे शो नहीं है, शो हो रहा हो तो कैसे? हमने पाँच परसेंट डिस्काउंट ऑफ लगाना हो जो फ्रंट एंड पे प्रोडक्ट शो हो रही हो, वो तो वो तो प्रोडक्ट ऐड करते हुए करते हैं। समीना शरीफ, जब हम कल की क्लास में प्रोडक्ट्स ऐड करेंगे तो फिर हम कर लेंगे। सर गिव अवे से बेस्ट डिस्काउंट है, हाँ जी गिव गिव अवे से बेस्ट डिस्काउंट है। गिव अवेज आपको इनिशियल बूस्ट दे देते हैं मोहम्मद जावेद, जैसे आप फेसबुक यूट्यूब चैनल चला रहे हो, आप यूट्यूब चैनल पे आपको इनिशियल बूस्ट मिल जाएगा। जिस दिन आपने गिव अवे करना होगा ना, उस दिन आपके चैनल पर शायद एक लाख व्यूअर्स आ जाएं, बट जैसे ही गिव अवे होगा वो सारे के सारे खत्म हो जाएंगे, दोबारा नहीं आएंगे। मार्केटिंग इंक्लूड है कोर्स में, हाँ जी इंक्लूडेड है, सब कुछ इंक्लूडेड है।
आ, सर स्टोर कब लाइव होगा जो हम प्लान करके बाय करेंगे? वो तो आप पे डिपेंड करता है जब आप चलाना चाहें स्टोर। सर अब तक इन चार लेक्चर में जो आपने पढ़ाया है उससे रिलेटेड कोई सर्विस ऑफर कर सकते हैं एज ए फ्रीलांसर? अभी सर्विस की तरफ ना जाएं मोहम्मद मोहम्मद अहमद मोहम्मद अमाद। सर्विसेज आपको मैं जो फ्राइडे का लेक्चर होगा ना हमारा, ताकि उस उस टाइम तक कुछ चीज़ें कवर हो जाएंगी, तो आप आपको मैं वो सर्विस बता दूंगा। गिव अवे डिफरेंट प्रोसेस है। हाँ जी सर, जब हम स्टोर बनाएंगे तो क्या आप आप उस के legal shipment different policy provide करेंगे? मैं तो नहीं प्रोवाइड करूंगा, आप ही प्रोवाइड करेंगे, आपको ही सर्च करना है सारा वो, क्योंकि जो पीओडी स्टोर है उसकी जो रिफंड पॉलिसी है डिफरेंट होती है, क्योंकि उसमें आप चीज़ें बना रहे होते हो, मैनुअली डिज़ाइन कर रहे होते हो हर कस्टमर के लिए अलग अलग, उसकी रिफंड पॉलिसी डिफरेंट होती है। जो बड़े आइटम्स हैं उनकी रिफंड पॉलिसी डिफरेंट होती है, तो थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है प्रोडक्ट्स में रिफंड पॉलिसीज में, बट ओवरऑल तकरीबन सेम होती है। मेटा पे स्पेशल लेक्चर होगा, हाँ जी। Google merchant is just for Google ads, हाँ जी तकरीबन गूगल एड्स के लिए होता है ऑलमोस्ट। Shopify store का वेयर हाउस, Shopify store का वेयर हाउस तो नहीं होता, ये अमेज़न से ना ना मिक्स करें, अमेज़न एक अलग चीज़ है। सर बेस्ट कौन सा चैनल है जिसके थ्रू ऑर्गेनिक ट्रैफिक आए? गूगल। अगर कस्टमर डिस्काउंट कोड अप्लाई कर रहा हो लेकिन मिनिमम रिक्वायरमेंट फुलफिल ना हो रही हो तो उसको एरर आएगा कि उसमें उसमें एरर आ जाएगा कि आप आ, को मिनिमम इतनी अमाउंट ऐड करनी है। पिंटरेस्ट आई थिंक पिंटरेस्ट भी अच्छी है। सर आपने जो ज़कीरा स्टोर दिखाया है वो ड्रॉप शिपिंग स्टोर है कि नहीं? जो ड्रॉप शिपिंग नहीं है वो। आ, मुझे ऑर्डर डिलीवर करना था एक, it's due in forty minute, I was scanning an article and stop considering. नहीं सबा खलील, वो आपका इशू नहीं था, आ, वो आपका इशू नहीं था, वो कोई और था वो। आ, सर स्टोर नेम कैसे डिफाइन करें? स्टोर नेम वो तो आपको आपको सोचना है कि आपने क्या स्टोर बनाना है, बट इसकी जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है वो आपको समझा दूंगा ज़रूर मैं। डोमेन और होस्टिंग होस्टिंग में क्या डिफरेंस है? डोमेन आपकी वेबसाइट का नाम होता है और होस्टिंग वो प्लेस है जहाँ पे आपने उसको होस्ट करवाया है, जहाँ पे उसकी फाइल्स रखी हुई हैं आपने। सर हम इस कोर्स में Shopify ही करना है या दूसरे मार्केट्स भी करेंगे? Shopify करेंगे हम इसमें। वर्डप्रेस आप लोगों को थोड़ा करवाऊंगा मैं, Shopify वर्डप्रेस मेनली करवाऊंगा, अमेज़न का इंट्रोडक्शन ज़रूर दूंगा आप लोगों को। आ, सर Shopify पार्टनर भी बनाना है, अभी नहीं बनाना, ज़रूरत नहीं है। वियर्ड क्वेश्चन, लेकिन सर डोमेन और होस्टिंग क्या होती है? सो सुंबल बता दिया मैंने कि डोमेन बेसिकली आपका वेबसाइट का नाम होता है और जो होस्टिंग है वो आपकी वेबसाइट जिस जगह पे आपकी वेबसाइट की फाइल्स रखी हुई हैं उसको होस्टिंग कहा जाता है। ड्राफ्ट पे ऑर्डर क्रिएट करने के चार्जेस, हाँ जी पे करने पड़ते हैं आमिर शहजाद, वो कटिंग करता है आपसे। न्यू चैनल के लिए बेस्ट है गिव अवेज। पहले वर्क करते थे चीज़ें, अब नहीं करती क्योंकि लोगों को पता है कि ये सारे गिव अवेज फेक होते हैं।
अपने ही लोगों को गिव अवेज कर दिए जाते हैं। प्रोडक्ट हंटिंग करवाएंगे और विल डू प्रोडक्ट हंटिंग करवाऊंगा यार, टॉपिक पूरा हमारा वो है। Shopify store दिखा दें कोई व्यू उसका आप या कोई भी। समरा अकबर, ये पूरे लेक्चर में मैंने अपना Shopify store ही दिखाया आपको, जो सारे एग्जांपल्स करवाई हैं आपको मैंने। Will be using Google Merchant for Shopify store. हाँ जी। तो Shopify demand in future, क्योंकि हम मोस्टली अमेज़न के बारे में ही सुनते हैं। मोहम्मद जुनेद, अमेज़न के बारे में सुनते बहुत हैं, क्योंकि सुनते इसलिए क्योंकि हम अमेज़न के बारे में सुनना चाहते हैं। और Shopify और वर्डप्रेस के बारे में इतना नहीं सुनते क्योंकि हम उसके बारे में सुनना नहीं चाहते। जो दिखा जो जो लोग आपको दिखा रहे हैं ना चीज़ें, वही हम सुनना चाहते हैं। जो सनी अली और ये नेबलर्स वगैरह जो आप लोगों को करवा रहे हैं, दिखा रहे हैं, कभी जाके इंट्रोडक्शन लेकर देखें, तीन तीन लाख रुपए का कोर्स एक है। हमने मैनुअल ऑर्डर क्रिएट क्यों करेंगे? बताया है, बहुत बार बताया जा जहाँ से मिर्जा। We will be using, हाँ जी। इट्से पर Shopify store बनता है, इट्से पर भी Shopify. हानिया हानिया जिशान, इट्से एक अलग वेबसाइट है, Shopify अलग वेबसाइट है। इट्से एक अलग प्लेटफॉर्म है, Shopify अलग प्लेटफॉर्म है। तो इट्से पे अलग स्टोर बनता है, Shopify पे अलग स्टोर बनता है। आपका स्टोर विजिट कर सकते हैं जी, ज़रूर करें, क्यों नहीं सर। फिर हमारे प्रोडक्ट हम कैसे मैनेज करेंगे? थोड़ा टारगेट मार्केट का आइडिया दें। अभी नहीं, अभी जो करवा रहा हूँ सिर्फ वही करें, इतना दूर की मत सोचा करें। पर्सनल किस तरह से कांटेक्ट कर सकते हैं मुझे? आप मैसेंजर पे मैसेज करें, मैसेंजर पे आप लोगों को रिप्लाईज मिल जाएंगे, आपको ईमेल पे रिप्लाई मिल जाएंगे। आप कहाँ सेल कर रहे हैं? मैं अमेरिका सेल कर रहा हूँ। आपका कोई स्टूडेंट अर्निंग कर रहा है? नहीं जी, मेरा कोई स्टूडेंट अर्निंग नहीं कर रहा। पिछले दस बैचेस में मेरे किसी स्टूडेंट ने अर्निंग नहीं की। हद हो गई यार। बहुत सारे लोग हैं जो अर्निंग करते हैं और बड़ी खुशी होती है जब स्टूडेंट्स आपसे कांटेक्ट करते हैं और आपको दुआएं देते हैं। कल मेरी एक स्टूडेंट थी, उसका मुझे मैसेज आया, वो कहने लगे सर आ, आ, मैं दो हज़ार डॉलर अर्निंग कर रही हूँ per month from three different clients. वो तीन क्लाइंट्स को Shopify की सर्विसेज दे रही है और दो हज़ार डॉलर पर मंथ अर्निंग कर रही है, सस्टेनेबल अर्निंग, और साथ अपने स्टोर भी उसने शुरू करने का प्लान किया हुआ। How do we market research करेंगे सर इंशाल्लाह। Sir can I contact personally, मेरा एक स्टोर है लेकिन I don't. Mohammad Umar Gilani कर लेना यार। In Shopify do we need both hosting? नहीं, सिर्फ आपको डोमेन चाहिए। मैसेंजर कर लेंगे तो यार मेरे अकाउंट पे जाओ, आप मिल जाएगा आपको। ग्रुप में एडेड हूँ मैं, ग्रुप में पोस्ट भी करता रहता हूँ, तो वहाँ से आप चले जाओ। सर मेरे चाइनीज़ बैंक अकाउंट बने हैं, कितना उस बेस पे हम अलीबाबा पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं? कर सकते हैं ज़रूर, क्यों नहीं कर सकते हैं। आपका स्टोर का नेम क्या है मैं बता दूंगा यार। मेरे आप फेसबुक अकाउंट पे जाओगे तो डिटेल में सारे लिखी हुई हैं। What is the difference between trial account and Shopify partner account? कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। पार्टनर अकाउंट बेसिकली डेवलपर्स के लिए होता है, डेवलपर्स के लिए होता है, और ट्रायल वैसे टेस्टिंग के लिए होता है। पाकिस्तान में रह के आप कैसे अमेरिका में सेल कर रहे हैं? सिखाऊंगा, सारा सिखाऊंगा सनागुल आप लोगों को। टैक्स टैक्स और रिटर्न का इशू इसलिए नहीं होता क्योंकि हम टैक्स फाइल करते हैं।
अपने एनुअल रिटर्न फाइल करते हैं। How do market research, market research बता दूंगा आप लोगों को। Sir I am top rated seller of Fiverr, but मुझे थोड़ा टफ लग रहा है एज ए ग्राफिक डिजाइनर। जहाँ से मिर्जा, कोई कोई इशू नहीं है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करें, चीज़ों को खुद से एक्सप्लोर करने की कोशिश करें, आसान हो जाएंगे। अ, मैं इससे ज़्यादा बेसिक और कर नहीं सकता। मैं आप लोगों को यहाँ तक भी बता रहा हूँ कि ये आपने यहाँ क्लिक करना है, यहाँ क्लिक करना है। अगर इससे भी कोई आसान वे है तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं आप लोगों को उस वे से पढ़ा लूँगा, मुझे कोई इशू नहीं है। बट आप थोड़ा सा चलेंगे ना आगे तो आप लोगों आपको खुद ही आसान लगनी शुरू हो जाएंगी चीज़ें, बट आप, आप लोगों ने सिर्फ हिम्मत नहीं हारनी। सर यूएसए में स्टोर, अच्छा हाँ जी ओके। सर काइंडली इस तरह टीच करना है इन फ्यूचर हम दोनों स्टोर को फ्लिप करवा सकें विदाउट एनी डिफिकल्टी। ठीक है जी ओके। छुट्टी दे दें अक्सर साजिद, आपको छुट्टी चाहिए चली जाएं। जिन लोगों ने जो लोग रह, रहना चाहते हैं वो यहाँ पे बैठे रहें। इन्वेंट्री किधर मेंटेन करते हैं? चाइना। अच्छा जी ओके। मोस्टली स्टूडेंट खुद से मार्केट प्लेस को एक्सप्लोर नहीं करते। आ, अच्छा ओके। यूएसए के लिए एलएलसी, हाँ जी। आप वेयर हाउस अमेरिका में हो सकता हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हम लास्ट लेक्चर मिस किए थे, सो आज का लेक्चर की समझ नहीं आई। लास्ट लेक्चर आपने क्यों मिस किए थे ये मुझे बताएं पहले। सर रिकॉर्डिंग मिल सकती है? रिकॉर्डिंग बिल्कुल नहीं मिल सकती। मेरे क्वेश्चन का रिप्लाई कर दें। सादिया अजीम, आपका क्वेश्चन मिस हो गया तो अब दोबारा पोस्ट कर दें। सॉफ्टवेयर की की क्रैक यूज़ कर सकते हैं? करें जी करें, ज़रूर करें। सर आप यूएसए में सेल कर रहे हैं तो आप वहाँ टैक्स, हाँ जी करते हैं जी टैक्स फाइल। हम पाकिस्तान में बैठ के यूएसए बना सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं, सब कुछ बताऊंगा आप लोगों को। यूएसए के स्टोर का वेयर हाउस किधर है? चाइना। आ, सर आप ड्रॉप शिपिंग करनी है? ड्रॉप शिपिंग नहीं कर रहा मैं। लेक्चर के केस में फ्लेक्सिबिलिटी क्या होनी चाहिए? क्या फ्लेक्सिबिलिटी चाहते हैं? फ्लेक्सिबिलिटी क्या चाहिए? अच्छा जी, आ, सर रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे प्राइवेट वीडियो पे अवेलेबल कर दें। <laughs> नहीं जी, नहीं कर सकता। हम इन्वेंट्री चाइना भेजेंगे, नहीं ज़रूरी नहीं है, आप पाकिस्तान से भेज सकते हैं। नहीं यार वो मतलब सिर्फ नहीं हो सकती है। न्यू टॉपिक कब से स्टार्ट होगा जो हमने स्टार्ट से लर्न कर सकें? ये न्यू टॉपिक है इसरार मसूद, अभी हमने कुछ भी नहीं पढ़ा, सिर्फ बेसिक्स पढ़ रहे हैं और कुछ भी डिटेल इतनी ज़्यादा नहीं पढ़ी, बेसिक्स हैं। ये सब चीज़ें वो हैं जो कि आप खुद से जब अगर आप Shopify पे अकाउंट क्रिएट कर लो ना, ये सब चीज़ें आप खुद भी देख सकते हो। जो आज मैंने पढ़ाई है उसको सिर्फ एक बार जाके पढ़ लेना, आपको खुद ही समझ आ जाएंगी। पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आर्टिकल्स पढ़ लेना, पढ़ने का मतलब ये गो थ्रू कर लेना, जैसे मैंने करवाया आज आपको। Do you think a store should not open until practice on someone? नहीं, ऐसा नहीं है मोहम्मद अहमद, आप स्टोर अपना खुद भी क्रिएट कर सकते हैं बगैर प्रैक्टिस के भी। Freelancer like you mention your student, ऐसा नहीं है, बट uh, क्या है कि क्लाइंट्स के साथ काम करके आपको एक्सपीरियंस वो मिल जाता है, एक एक hand on hands on experience मिल जाता है, फिर आप अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर चल सकते हो। बट एडवेंचरस भी होना चाहिए थोड़ा सा। वेयर हाउस, अच्छा ओके, हम पाकिस्तान में वेयर हाउस बना सकते हैं, बना सकते हैं, क्यों नहीं बना सकते? आपका लिंक है प्रोफाइल, मुझे नहीं पता ये मेरा लिंक है, लेकिन यार आप वहाँ पे जाओ, मेरा नाम सिंपल सा मोहम्मद शुएब नाम है मेरा, आप ग्रुप में जाओ, जो ग्रुप में मेंबर्स हैं एडमिन्स में मैं भी हूँ, तो आपको मेरा नाम मिल जाएगा। माशाल्लाह से अच्छी तरह समझ आ गया, वेरी गुड ओके।
जैसे हम वर्डप्रेस में जीपीएल थीम प्लगइन यूज़ कर सकते हैं, Shopify में कर सकते हैं यार। ऑर्डर पे सेपरेटली पाकिस्तान से सही होगा, हाँ कोई मसला नहीं है। नीलम लाशारी मेरा स्टूडेंट है एक, वो चुरियाँ कांटे सेल करता है, यानी कि जो ड्रैगर्स होते हैं वो सेल करता है, पाकिस्तान से भेजता है। पीओडी के लिए हम फ्री थीम यूज़ करेंगे, प्रीमियम दोनों यूज़ कर सकते हैं, चाहे फ्री कर लें चाहे प्रीमियम कर लें। मोस्टली सेलिब्रिटीज़ ने अपना परफ्यूम लॉन्च किया। हाँ जी, मेरा फेसबुक मार्केट ऑप्शंस बैन है, फेसबुक मार्केट ऑप्शन बैन है तो फेसबुक से कांटेक्ट करें, फेसबुक को कहें कि जी मेरा अकाउंट ओपन कर दें आप मार्केट सेक्शन। वो लोग कैसे काम कर रहे हैं, पाकिस्तान से बना के भेजते हैं यार वो डीएचएल के थ्रू। अगर आप सेट सेट काम करना चाहते हैं तो क्या प्रोसेस है? What is plug in? Plug in का मतलब यार, प्लग इन का मतलब ये होता है जैसे आप लोग डीएसएलआर परचेज करते हो, फॉर एग्जांपल डीएसएलआर कैमरा लेते हो तो डीएसएलआर के साथ आपको लेंस बाय करना पड़ता है, लेंस बाय करना पड़ता है। तो लेंस बेसिकली आप लेंस प्लग इन है जो कि आपकी कैमरा की फंक्शनैलिटी को बढ़ा देता है। इसी तरह से प्लग इन वेबसाइट की फंक्शनैलिटीज को बढ़ा देते हैं। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लाइव वेबसाइट, अच्छा ओके सर, Shopify अलग टूल भी ऐड होते हैं, हो जाते हैं जी। रिव्यू इंपॉर्टेंट है। पीओडी क्या है? पीओडी प्रिंट ऑन डिमांड है, जैसे आप लोग जाके शर्ट नहीं प्रिंट करवा लेते हारून, शर्ट मग्स वगैरह प्रिंट करवा लेते हो तो उसको पीओडी कहा जाता है। पाकिस्तान में शिप कैसे करेंगे? पाकिस्तान शिप कैसे करेंगे आउट ऑफ कंट्री? पाकिस्तान से डीएचएल के थ्रू। सर Shopify के एसईओ भी सिखाएंगे? हाँ थोड़ा बहुत सिखा दूंगा। ज्वेलरी या क्लॉथ सेल कर सकते हैं, सब कुछ सेल कर सकते हैं कामरान, चाहे ज्वेलरी सेल कर लें, चाहे क्लॉथ सेल कर लें, चाहे आप शूज़ सेल कर लें, टॉयज सेल कर लें बच्चों के, हर चीज़ सेल हो जाती है। चलें guys, thank you so much, see you guys इंशाल्लाह टुमारो। कल की क्लास में हम जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे प्रोडक्ट्स किस तरह से ऐड की जाती हैं, प्रोडक्ट के डिफरेंट वेरिएंट्स क्या होते हैं, गिफ्ट कार्ड कैसे क्रिएट किया जाता है, कलेक्शन, ट्रांसफर, इन्वेंट्री वगैरह किस तरह सेट की जाती है, और अपने थीम्स और थीम्स में डिफरेंस समझेंगे, थीम्स में और ऐप्स में डिफरेंस क्या है, और अपने लेक्चर को कल क्लोज करेंगे इंशाल्लाह। चलें, अल्लाह हाफिज़ एंड सी यू गाइस।